शुभं करो तिकल्याणुं आरोग्यं धनसंपदा शत्रो पुटी विनाशाय, ती तो जुटी नूसुटी जिए। दैडी, दैडी, बेटी मीना, बेबी, आरे। दैडी, बेटी, अरे दुकिता, उपर बचा बेटी. अरे अरे इसे क्या है? जिक्टा. जिलाज़ जाए। रामरतन, यह क्या बत्तमीजी है, मिन आया कैसे चलियागी, ले जाए से यहां से नहीं दैदी, अगर मुझे कोई भेज नहीं है, तो मेरी मम्मी के पास भेजे, पर मम्मी तो भगवान के गर गई है न, दैदी मैं गुदकल बनूगी, आपके कमले में नहीं आउंगी रामरतन, क्या खड़े मुझे देख रहा हूँ, ले जाए से यहां से मालिक, आप इस मासूम को इतनी दूर क्यों भेज रहे हैं रामरतन हमने जो फैसला किया है, सोच समझ के किया है इस बच्ची के स्कूल में अडमिशन हो गया है, रुपे भी बेज दिएगा है और फिर यहां इस बिन मा की बच्ची की देख भाल कौन करेगा मालिक, बिटिया की चिंता मत कीजिए मीना विटिया की देख भाल माहे करूँगा पहस मत करो रामरतन तुम समझते क्यों नहीं, कि हम जैसे शराबी के साथ ये लड़की रहेगी तो इसकी जिंदेगी बरबाद हो जाएगी अपनी मा की तरह घुट-घुटका मर जाएगी तो ये शादी हमारे लिए एक उल्जन थी, सिर्फ एक बंधन था जिसे हम नहीं चाहते थी अब फिर दो बार इस लड़की के बंधन में हम नहीं पस्ता चाहते इसे ले जाओ, आज इसे नैनी ताल पहुचा दो, ले जाओ ना इसे राम नतन ये क्या किया आपने रो मुपे मत रो में की अले, मीना वो नैनी ताल है ना, बहुत अच्छी जगा है वहाँ पे बहुत बला जील है मुपे कर दो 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 कर झाल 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 oh you girl play hockey, this is not akhara, I warn you this fall is back. यहाथी है ठेलीगी, बॉराब बचाएंगी, तो पैर जाएंगी you shut up तू सेन्टर पवड़ो केर, मैं इसको मज़ा चखार दीं मीना, तुम स्टूडन्ट हो, इस क्लास की मानीटर हो, तुम्हें ये मालम होना चाहिए, ये गार्डन पब्लिक प्रॉपर्टी है, जन्ता की अमानत है, इसको नुक्सान पहुंचाना बहुत बड़ा जुर्म है, ऐसी हरकत करने वाले को तो डूब मनना चाहिए, चलो, हां त शोर कैसा है, मीना, यहाँ हो, जाकर उन लोगों से कह दो कि शोर ना करें, जिसी हो, तुनिया, आप लोग यहां शोर क्यों मचा रहे हैं, हाई, आपकी तारी, अगर आपको शोर मचाना है, तो कहीं और जाएए, वहां मारा क्लास चल रहा है, डिस्टॉर्बंस होता है, यह गार्डन है, यहाँ पर क्लास लगाने की सलाह आपको किस पेवकूष ने दी, यहाँ तब फ्यास बुजानी चाहिए, आपको बलवा लीजिए, वरना आपी का साथ काफी, यह हाथ देखा है, काफी का उस्तरत है, दिखा यह न, इन रेखाओं में मेरा नाम तो नहीं ल हाद् sadece मेरे, ही की दी el ख़ुआ है ऐस वाद्म! ख़ुआ है, जोक्त कास झालक्तात साथ? मैंने इन गुनों से बच्छा लॉंसन ये भी उने में से एक है, हाँ, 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 शेट अप, आएंदा किसी लड़की से ऐसी हर्कत्की दो तुमारी हड़ी पसली तोड़ दी जाएगी, कामान गुल्स, I said, कामान हरी अप, दूजाल लड़कियों के छेड़ता है, वा साथ, मिया की जूदी और रूती का स अपर मेरा हाथ भी अच्छा है, फिर भी डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है, कल को कुछ हो गया तो लोग हमें दोश देंगे, हमने कोई लाज नहीं करवाया, आने दीजियो डॉक्टर को, मैदम, डॉक्टर को, हमारे होस्टल के एक लड़की के हाथ में मोच आई है, माल यह हैं जोक्टर, दिलिप, ओ नो, ओ येस, यह सब कैसे हुआ, इनका क्लास बोटरी के लिए गार्डेन में गया था, वाहिक शरीप उन्ने ने इसका हाथ मरोड दिया, हाथ मरोड दिया, आज कल के लड़के बड़े बत्तमीज होते हैं, है ना मिस मीना, जी हाँ, लेकिन हम जी नहीं, वाकई वो लोफर था, गुंडा था, हो सकता है, हाथ दिखाईए, नहीं दिखाती, हाथ अब ठीक है, मेरा हाथ पकड़ना इतना आसान नहीं, समझे, यह क्या बत्तमीजी, दिखाओ अपना हाथ, देखिये, थैंक्यू, दर्द यहाँ है, नहीं, यहाँ, नहीं यहाँ, समझा, अभी भी दर्द है, नहीं, आपने, खामाश, डक्टर, क्या सच मुझ केस बहुत सीरियस है, जी हाँ, बहुत सीरियस है, हमारे यहाँ एक ऐसा ही केस आया था, एक औरत फिसल गई और उसके हाथ में मोच आई, इलाज फॉरण नहीं किया गया क्योंकि उसके जाना चाहिए, डक्टर, वो, देखा, इसका इलाज, अभी यह केस इतना होपलिस नहीं हुआ, आप इन्हें होस्पिटल भेज़ दीजिए, वहाँ स्क्रीनिंग करके बता दूँगा कि दर्द कहां पर है, नो, मैं होस्पिटल नहीं जाओंगी, डक्टर, हाँ, दरो नहीं मेरी मॉज्ल की मैं पिलाईए, कहीं डोस कम ज्यादा नहा हो जाए, ऐério, केस्ट्रोल की शेशी ले आना, दू, मैंटर, जी नहीं, यह दर्दो का बच्टछ? जी नहीं, वास पेर नो, घ्लास को पर दीज़, पलीज, मैं कहां, मैं प्योंगी, मैं कहतो, पीलो नहीं, इसे जबरदस्ती फिलाना पड़ाएगा नहीं, छोड़ दो मुझे, मम्मा फिला ये रखोड़ा, आदर्स लेगा डर्ये मत, मिसमीना, मैं आपको ठीक कर दूंगा जाजा, मैं ही तुझे ठीक करूंगी आज शाम को आप उने स्कीनिंगे ले ले लिएगा बाई-बाई मिसमीना जा लेटर जैनी तुम्हारा पत्रा कि मेरो दिनो है अरे वाँ पिताजी लिखते हैं हमने वच्चन दिया था कि तुम शिक्षा पूर्ण करो तो तुम्हीं फियाट गाड़ी देंगे नहीं फियाट आ गई है फियाट गाड़ी बेस्ट काऊ हाँ हाँ बस तुम्हारे घर आने की प्रतिक्षा है सुनो अब्बा हुजूर फर्माते है कि इंतिहान खत्मों होते ही फौरण घर चली आना और आके देख लो कि तुम्हें यूसस मियाँ पसंद है यह नि जिनसे तुम्हारा निकाल मेरी मम्मी का खत्त है लिखती है अपने हातों से बनाई हुई मिठाई का पारसल भीजा है मीना को अरे उस बिचारी को उसके पिताजी कभी पत्र नहीं लिखते इसलिए उसे दुख होता है लेकिन उसके पिताजी उसे क्यों नहीं पत्र लिखते भगवान जाने हुआ हुआ है लग काम हुआ है की सब लोग काम चौर के कौं बहुत है हजो बोली हुआ थी मस थो गया है तो जिला पर काम हर गया वो किसी के महावत के ताबू में नहीं आरह है अगर आप हुकम देर तो उसे गॉली मार दे को को मारत कि nem कुमे अबार प्रहाजा है वाओ вдुर भाओ हलूू हलूは भाओ, भाओ भाओ उडला ξa झात झाद जरो कालिया, कल तुम काम पर क्यों नहीं आए? हजूर, मेरी माँ भीमार थी. मौत भीमार ची, तुम तो नहीं भीमार थे? जी नहीं, लेकिन एक दिन नहीं आया, तो क्या हुआ? शागा, मुपर जवाब मत दो. क्या जवाब दिया हजूर? फिर जवाब? तुम्हारी मा की बिमार थामार कोई मतलब नहीं. चाहिए, वो मर भी जाए, तुम्हें काम पर आना चाहिए. एंदा ऐसी गल्ती नहीं होगी, हजूर. मेरी मा मर चुकी है. अच्छा, मा मर चुकी, जाओ काम पर. अच्छा, हुजूर. नमस्ते, चौशा अब चैंडर खत्मोने का वक्त पारहा है, अगर जल्दी से माल ना मिला तो बहुत नुक्सान होगा. इसका नुक्सान होगा. अच्छी मेरा, तुमसे बार बार हमने का के माल हम अपनी मर्जे से देंगे. तो सब ये लाख रुपे कर चेक ये चेक मुनिंजी को दे देना कमाला है 24 गेंटे शिराभी पीता रहता है काम दंदी की तरह पेखता है मली, शांती वर्त गोली दे दो अरे घुसा तरे बाप को चड़ा था रो शांती वर्त गोली दे रहा है अब माले मेले कर दो कर दो कि अरुप कि मर की का दो रहा कला है तो बिट मुझे कुछ नहीं हुआ मैं तो शेक कर रही थी शेक का आज विलायत में बड़ा क्रेस है तो यह तुम्हारा विलायती नरित्य है यह जवान लड़कियां नाचती है यह बुढ़ियां भी यू बुढ़्धा यू कॉल में बुढ़्धी लुक माई फीगर कोई कह सकता है भला I born big two sons तुम तो अभी सोला बरस की बालिका लगती है तुम तो अभी सोला बरस की बालिका लगती है हानी आव मैं तुम्हें ठाट दांग शिताओ क्या कर रही हो मैं पहले इस घर में तुम्हारे शारूप अनाच रहुआ अब और क्या नशाओगी मुझे लादा जी श्रिनाड़ मुने देदू तू जहां क्या कर रहा है Oh my goodness I thought that मुन्ना को लेनी स्कुल गया होगा जाओ जल्दी जाकर मुन्ना को लाओनी तो खो जाएगा गधा राम चंदर जी आगे बढ़े उन्होंने इस छडी की तरे धनुष को उठा लिया और उसमें डूर बांदने लगे धनुष के दो टुकड़े हो गए उनकी जाजेकार हुई तब सीता जी आगे बढ़ी उनको बर्मारा पहनाई मुन्ना मुन्ना मुजण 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 क्यों मैं पढ़ा रहा था और तुम सो रहे थे नोसा मैं आग बढ़ करके सोच रहा था क्या होत रहा था जो आप पढ़ा रहा थे क्या कह रहा था जो मैं सोच रहा अच्छा बताआ अच्छा बताओ सिउधनुष किसने तोडा लेकिन शिउधनुष तोड़ा आप खाली फिली मेरे गले पढ़ रहे हैं, शीव धनुष बने नहीं तोला, किसी और ने तोला होगा, I swear upon holy ghost. शांती, शांती, इधार आओ, इधार आओ, इधार आओ, इधार आओ, इधार आओ. चना, आप खाएंगे? चप्रा, शांती, शांती. टीचर, आपको इस स्कूल में टीचर बने हुए सरिफ एक साल हुआ, लेकिन मैं इस स्कूल में आज़ शाय से इसी कलास में हूँ, जरासा तो सीनियरिटी और जूनियरिटी का ख्या लगे? शांती, शांती. चलो मेरे साथ. इधर चलो? पिताजी के पास. किसके पिताजी के पास? अरे पिताजी के पास, और नहीं क्या मेरे पिताजी के पास? तो तो फिर लो उंगली पखलो. क्यों? अगर हम रख्ते में किसी मोटर ये बहल गाली के नीचे आगए तो? एक मिनिट, मेरा बैग. बैग लाके दो. जल्दी करो. बखलो. चलो. लारा जी, नमस्ते. रिखोना भे. ओहो, पंडित जी, आये, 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 आये. नमस्ते, नमस्ते. कहिए हमारा मुन्ना स्कूल में कैसे पढ़ रहा है? आठ हाल से खेल हो रहा है, इसाल तो इसे पासकारे दीजिये. आप कहेंगे तो स्कूल में एक हाल भी बनवा दूगा है. असंभव, आपके सुपुत्र परिक्षा में कभी उत्तिर नहीं हो सकते. उत्तिर नहीं हो सकते. मगर क्यों, क्यों? आपके सुपुत्र का चित्र विद्धियाध्यान में किन चित्र नहीं लगता? चित्र कैसे नहीं लगता? मैं इसे इवी चित्र पूर्वित गोलिये देता हूँ. लेकिन लाला जी ये कोई रोब पो रही है तो गोलियों से ठीक हो जाएगा. तो फिर क्या है अवे सीधा खड़ा लाए क्या है वा क्या है कि मैंने इससे एक साधारम साभ प्रश्न पूछा पिर दैदी दैदी मैं बोलूँगे तो नहीं पंड़ जी को बोलने देकर है बोलिये बोलिये मेरा बेगा है माय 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 ने पूछा मुन्ना जी बताओ से वोधन वोधनों किस ने तोड़ा तेजने जरूर जूट बोला होगा फोरो नहीं का होगा कर वाने नहीं तोड़ा क्यों बै दैदी I swore upon you and I swore upon this holy ghost मैंने इंगा कुछ भी नहीं तोड़ा मारने से बंचों के दिमाद पर साइकल और लॉजिकल इफित पड़ता है ममी, साइकल और लॉजिकल नहीं, साइकलोजिकल ओ, I know that, put me on earth अनर्थ हो गया अरे तुम्हारे सन्नी ने शीव धनुझ तोड़ा है और उपर से जूट बुकता है कि मैंने नहीं तोड़ा, क्यों बे तोड़ा है इसने नहीं तोड़ा होगा, वो पुराना होगा तोड़ गया हो ए भगवान, कहां आके फंस गया देवी जी, मैं तो रामायन के धनुझ की बात चीत कर रहा था जिसको श्री राम चंदर जी ने तोड़ा तो फिर रूर राम के बात के पास जाओ ना इसके बात के पास तो घरब जगे में आगा चल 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 मामी, मामी ये धनुझ ना, ये धनुझ मेरा दिमाग खराब कर दिया मैं जरा फ्रेश एर खा किया था जरा मामी, पाँ ये जए है बहुत दो कि अपने करें, करें दो करेंट को भादब करेंट फ़ोगज़ करेंट फिस्थ तुन दो क्या करती है क्या करती है आप 2 मुद्रॉ भादन पाने मुर्णा, पॉटली निए को अधिया रहा है, तो आप क्यो रहा है, तेरे पुसे तो पानी निकल रहा है, अधिया पुटली, पुटली इतने ताल से तुझा देख रहा हूं, इतने साल से लेकिन कभी ऐसी हालत नहीं呢, जैसे कि आज हो रही, मेरे तन बजन में आग लगी है ताने पिलाओ मुझे भूग लगी है खिलाओ स्कॉल से भाग कर आया है ना इसलिए जा कर दूद पी पिलाओ ठत यहां कहा है दूद जा घजा कर पी यही तो मुसीवत है तुम मुझे दूद पिता बच्चा समझती हो लेकिन मैं चोटा बच्चा नहीं हूं जानती ह मैं तो सच्चा हूं सच्चा क्या तेरे प्यार का सच्चा अब मुझे पता चला कि यह सब गरबर क्यों हो रही थी पूछ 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 बखो क्योंकि मैं मैं तुछ से प्यार करता हूं ना लो मुझना प्यार करने लगा जो चद्दी पहन कर फिता है स्कूल की बैग लट कर देता हूं तुमको चड़ी नहीं अच्छी लगती ना तो मैं कल से चड़ी नहीं पहनूंगा हाँ और है ना तुमको दाड़ी मुच्छी अच्छी लगती है तो फिर मैं सर्दार जी के जैसी दाड़ी मुच्छी रत लूँगा फिर तुम मुझे मुझे मुन्ना नहीं मु कुतली तु यहां क्या कर रही है यह किसका बच्चा ना थेकेदार का बत संबुंआ उपने हुआ है पुटली क्या तुम इस पुटले से शादी करो अरे इस जानवर से तो ये जानवर अच्छा है जिसकी दुम नहीं तो तो इसने साल से क्यों नहीं बताया अरे मुझे शर्माती थी ना लेकिन अभी तो बताया था था ना थोड़ी ज़र पहले मतलब यही के मैं गुंडा हूँ बत्तमीज हूँ आवारा हूँ है ना मुझे माफ कर दीजे वो मेरी गलत फहमी थी आप बहुत अच्छे है नेक है शरीफ है स्पोर्ट है एक बात बताईए जब आप कालेज में थे तो बहुत अच्छे स्पोर्ट्समन होंगे वाव यह फिगर तो स्पोर्ट्समन की ही है आपको तो अलिम्पिक्स में खेलना च ना खेल सकती हूं ना गुम सकती हूं खाना भी हरोस परहस का मिलता है और वो जालिम मेटरन वो तो हरोस केस्टरोयल पिलाती है डॉक्टर साब आप तो जानते ही है कि मुझे कुछ नहीं हुआ प्लीज मुझे एक सर्टिफिकेट लिग दीजे ताकि मेरी जान उस मेटरन से प्लीज बचे प्लीज डॉक्टर आम सॉरी मैं आपको इजाज़त देजाए इसका मतलब है आपने अभी तक मुझे माफ नहीं किया अगर एक भोली-भाली लड़की को सताने में ही आप अपनी शान समझते हैं तो ठीक है नमस्ते जरा सुनिये इजाज़त दे सकता हूं मेतरन जी मीना चदरी अब बिलकुल ठीक है उन्हें कैस्ट्रोयल ना दिया जाए वो जो चाहे खा सकती है खेलों में हिस्सा ले सकती है लेकिन पिछला इलाज बंद करने की सूरत में ये ज़रूरी है कि उन्हें शाम को छे बज़े लेक पर घूमने की इजाज़त दीज़ आज तो सचमुशी तेरी चोटी काड़ूंगे बोल क्या एरादा है बोल मेरी जौन भी चली जाए फिर मैं जोड़ी नहीं करूंगे कोई बात नहीं मेरा टेक्स मुझे मिलके आज इसे मत लो ये मेरी मरह मा की याद है मरे हुए की याद नहीं करनी चाहिए बेबी तेरी मा अब उसकी याद ही मरना दे नहीं पर चेन वापस लटा दे जगरा करना जाती हो पहले हाथ छोड़ा फिर बात करो पहले चेन दे दे फिर हाथ छोड़ूंगे चल खच चलनो इस ना समझ बालिका को मेरा नाम बता दे खेरियत चाहती है तो चेन वापस कर दे वरना आज इस बात का फैसला होकर ही रहेगा अच्छा तो च्यूटी के भी पर नी गलाई और आज चाहती है अच्छा ने पर लिएख टोड़े मास्का पीनाथ सिर्थ घुट अब नाम बता नाम बता आ है अब तु दुट मिन शागिस बन सकती है शागिस नहीं उससाद क्या है लता, इधर आ, यह तेरे बाल-काचने की धंकी देती थी न, तुरी चोरी करने पर मजबूर करती थी न, तुरी चाठे मारती थी न, मार इसे, मार वरना मैं तुझे मारूंगी, और मार, जोर से, बस, कैची निकाल, बाल-काचने की धंकी देती, काद इसके बाल, और जब ये तेरे सामने आय तो उसको दिखा देना जाके तेरे सामने सर नहीं उठाएगी ये सब क्या हो रहा है कॉमन दूम है पुष्टिका खड़ा देखे न मैचेंजी मीना ने मुझे मारा और मेरे बाल काट लिया मेना तुमने पद्मा को क्यो मारा उसी से पूछ लीजिए मैचेंजी मुझे लाथा की चेन के डिजाइन अच्छा लगा तो मैंने कॉपी करने के रिए चेन लेली और मेना ने मुझे छूटा चोड़ी का हिसाम लगा और मारा जूटी जली गदी अब तुम गाली भी देने लगी हूँ और वो भी मेरे सामने समझ मैं नहीं आता आगे जाकर तुमारा क्या होगा I am fed up with you लेकिन मैं तुमना नहीं चाहती मेना, come to my office, immediately आप यहाँ आप यहाँ तो कोई भी आ सकता है, अगर आप बैठना चाहते हैं तो बैठ सकते हैं बैठने के लिए आपकी इजाजिश की जूरूत नहीं, बहुत बड़ा लेकर मैं कहीं भी बैठ सकता हूँ तश्रिफ रखिये, मुंग फेली खाईएगा नहीं शुक्रिया, मैं मतलबी इंसान के साथ कोई वास्तानी रखना चाहता है चलो अच्छा हुआ, मुझसे जान पेचानो के कम अज कम यह तो फाइदा हुआ आपका मीना मैं अभी तक तुम्हें समझना सका कि तुम क्या हो इसकी जुरुरत भी क्या है, मुझे समझना बहुत मुश्किल है डॉक्टर साब काश तुम्हें दूसरे के एसास की कदर होती और उन्हें समझने की कोशिश करती तो आपके दिल में मेरे लिए कोई भावना पैदा हुई है कहना तो चाहता हूँ, लेकिन समझ में नहीं आता कि तुम्हारी समझ में आएगा कि नहीं कोई जल्दी नहीं है, जब आपको लगे कि मेरे समझ में आएगा तब कहिएगा नहीं शुक्रिया, मैं आपसे कुछ नहीं कहना चाहता हूँ क्योंकि मुझे मालूम है कि आप हर बात का मज़ा गड़ाती रहती है तो मत कही है लेकिन मुझे मालूम है मुझे मालूम है कि आज तुम सिर्फ इसलिए आई हो कि तुम मुझे से मिलना चाहती थी लेकिन इस बात को कबूल करने की हिमत नहीं है जूट बोलना तो तुम्हारी आज़त बन गई देखे साफ, आप मेरा अपमान कर रहे हैं आपको क्या अधिकार है, मैं यहां से चली जाती हूँ काश मुझे वो अधिकार होता तो मैं तुम्हे दो चाठे मारता हूँ आज तक किसे ने मुझे यह नहीं कहा। कि वो मुझसे प्यार करता है, मुझे चाहता है और आज तुमने मेरे साथ ऐसा मजा किया जो कोई अपने दुश्मन के साथ भी नहीं करता तेलिफियर तुमने क्या किया मिना मैनने तुमसे जो कुछ कहा था मजाक नहीं था, हकीकत थी लेकिन अगर तुम मुझे प्यार के काबिल नहीं समझती हो तुम मुझे माल कर दो नहीं, डॉक्टर आज तक किसी ने भी मुझसे प्यार नहीं किया जिस प्यार के लिए मैं तरस्ती थी वो मुझे नहीं मिला जीवन पर मैं दुखी जहती आई हूँ सुक क्या है, वो मेने कभी नहीं जाना इस दुनिया में मैं बिलकु लगेली हूँ यहां मेरा कोई नहीं मत रो मीना, मत रो तुम्हारे जीवन से दुख के काले बादल हट रहे है और सुक की पहली किरन तुम्हारा इंतजार कर रही है वो देखो मीना, हवा थम गए फूल खिरने से रोक गए मेरी जिंदिये का यह वक्त पर रोक गया है चांती हो क्यों सिर्फ तुम्हारी मुस्काई के विए लो एकली मुस्काई लो एकली मुस्काई लो एकली मुस्काई दुनिया से जुदा खिलने की अदा दामन में बहारें लाई लो एकली मुस्काई लो एकली मुस्काई दुनिया से जुदा खिलने की अदा का मन में बहारे लाई लो एकली मुसकाई मुसकाई, मुसकाई दोशीजा अल्लड नादान भुसन से अपने है अंज्यान प्यार की ना जाने पहजान दिल ही में दिल के अर्मान खुलाती वल खाती मद माती धूम मचाती लो एकली मुसकाई लो एकली मुसकाई दुनिया से जुदा खिलने की अदा ता मन में बहारे लाई लो एकली मुसकाई मुसकाई सोच रहा हूं वो तद्वीर कैसे हुसन की ये तस्वीर जिसकी जुल पे हैं जन्जीर बन जाए मेरी तकदिर शर्माती घबराती जब आती होश उडाती लो एकली मुसकाई लो एकली मुसकाई दुनिया से जुटा खिलने की अदा दामन में पहादे लाई लो एकली मुसकाई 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 मीना तुम्हारे खिलाओं पे बोहत बड़ी शिकायत है इन्हे यहां देखरी में समझ के शिकायत और पनिश्मिंट के सिवाई और कर भी का से जो पूछा जाए उसका सही-सही जवाब दो क्या ये सच है कि तुम होस्टल से भाग कर उस डॉक्तर से वक्ट बेवक्त मिलने जाती हूँ गलत, वक्ट बेवस नहीं, छुट्टी में जाती हूँ इसका मतलग है तुम उससे मिलने जाती हूँ क्या ये भी सच है कि तुम उससे इश्ख और महबत करती हो सच है, मगर मैं पूछती हूँ, क्या प्रेम करना पाप है? अगनोशियस, जानती हो तुम प्रिंसिपल के सामने खड़ी हो, प्रेम की बाते हैं करते हो तो मैं शरम आनी चाहिए सच बोलने में शरम कैसी हो? जानती है इस गलती की सजा क्या है, तुम्हें स्कूल से रेस्टिकेट कर दिया जाएगा अगर प्रेम करना आप गुना समझती है, तो जरूर मुझे सजा दीजिए, इस स्कूल ने मुझे और दिया ही क्या है जब मैं तीन-चार साल की दूद पीती बच्ची थी, तब मुझे स्कूल में दाखिल कर दिया गया होश आया, तो मैंने देखा कि मैं अपने घर में नहीं, स्कूल के चार दीवारों में बंद हूँ रात दिन मैं रोती रही, लेकिन किसी ने मेरे आसू नहीं पहुचे हम दर्दी के बजाए, यहां मुझे मिली पनिश्मेंट, डपट और मार मैं अपने आसू खुद ही पहुचती रही यहां की सब लड़कियों को खताते हैं, उनके माबाप उनको मिलने आते हैं छुटियों में वो अपने अपने घर जाती है, मैं ही एक अबादन हूँ मैंने न कभी कोई खट पाया, न कभी कोई मुझे मिलने आया छुटियों में भी मैं अपने घर नहीं गई, इसी होस्टेल में गुढ़ती रही, तडबती रही मेरी माँ तो मुझे बच्पन में ही छोड़के चली गई पिता ने सिर्फ पैसा भेजना ही अपना फर्स समझा लेकिन मैडम बच्चों की परवरिश सिर्फ पैसों से नहीं होती उन्हें प्यार की भी जरूरत होती है मैं कभी फेल नहीं हुई लेकिन किसने मा की ममता से मुझे गले लगाया किसने पिता के अभी मान से बेरी फीट थप थपाई जिस प्यार के लिए मैं तरस्ती रही वो प्याराप लोगा ने मुझे नहीं दिया मुझे महसूस होने लगा कि इतनी बड़ी दुनिया में मैं अकेली हूँ बिलकुल अकेली खुदकशी करने का ख्याल भी मुझे सताता रहा मगर हिमत न बढ़ी थिलीप मेरे जिंदगी में आया जिस प्यार के लिए मैं तरस्ती थी वो प्यार उसने मुझे दिया मेरी सूनी जिंदगी में वो बहार बनके आया अगर मैंने उसे अपना समझा तो कौन सी गलती की अगर आप मेरे सेच्चे प्रेम को गुना समझती हैं अगर आप समझती हैं कि मैं एक आवारा बच्चलन लड़की हूँ तो मुझे ज्यादा से ज्यादा पनिश्मेंट दीजिए मुझे रस्तिकेट कर दीजिए मेरा अग्दला घोटी है सजा जरूर मिलनी चाहिए लेकिन तुम्हें नहीं हमें क्योंकि हम अपना फ़र्ज पूरा न कर सके मुझे इतनी बैते मारो कि मैं जंदगी भर अपनी नाकामे को न भूल सकूँ मैं ऐसी सजा मुझे मत दीजिए मुझे रस्टिकेट कर दीजिए मेरा कहरा हो मत रोगए थी मैं एक प्रिंस्पल की हैसियत से नहीं पाप नहीं लेकिन ये उम्र नादान है और तुम इतने ना समझ हो जवानी की गलती ही प्रेम को पाप बना देती है हमने कोई पाप नहीं किया मैं सेच कह रही हूँ मेरे यकीन कीजिए ठीक है मेना लेकिन उससे वादा करो क्या तुम उससे कभे नहीं मिलोगी अभी तुम्हारी पढ़ाई बाकी है सबर है प्रेम की कसोटी है सबर करना सीखो में ही बीची तब उसकी असलिले जान सकोगी अब तुम जा सकती हो तो आपने उसे माफ कर दिया मुझे भी मिना से हंदर दिया लेकिन स्कूल का डिसप्लिन कायम रखना मरब पहला फर्ज है मिस्स रॉय डिसप्लिन पनिश्मेंट से नहीं प्यार से कायम किया जाता है ठीक है तो फिर आप उसे एक सर्टिपिकर दे दीजिए और एलान कर दीजिए कि हमारे स्कूल की लड़की आजाद है वो किसी से भी इश्ग कर सकती है अजीब बात है कोई प्यार के लिए तरसता है और कोई प्यार को नफरत समझता है आप चाहती है कि मैं मीना को रिस्टिकेट कर दो लेकिन ये आपकी इगो और स्कूल के डिस्प्लिन का नहीं एक लड़की की जिंदगी का सवाल है मैं नहीं चाहती कि उसका फ्यूचर खराब हो और उसका होने वाला पती उसको शक की नजर से देखे इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ आप उसे माफ कर दें ये मुझसे हर्गिज नहीं होगा ठीक है तो मैं उसे पनिश करूंगी आज से वह दूसरी लड़की उसे अलग रहेगी मैं अभी उसे दूसरे कमरे में शिप्ट कर देती हूँ नहीं वह आज से आपके साथ आपके कमरे में रहेगी लेकिन मैडम मैम एया गुड देज कोशिश कीजिए क्या चाहते हो मुझे मीना से मिलना है तुम उसे नहीं मिल सकते तुमारी बत्तमीजी की वज़े से आज वह रस्ट्रिकेट कर दी जाती क्या उसे रस्ट्रिकेट नहीं किया क्या तुम यहीं चाहते हो हम जानते इसमें उसका कोई तूश नहीं लेकिन तुमारे जैसे गयर जुमेदान नौजवान लड़कियों का पीछा करते हैं और उन्हें बदनाव करते हैं आप मुझे गलत समझ रही हैं मैं एक शरीफ आद्मी हूँ मेरी वज़े समीना को कोई तकलिफ नहीं होने दूँगा तो फिर आइंदाव से मिलने की कोशिश ने करना वो तुमें कभी नहीं मिलेगी और ना तुमारी कोई चिठी उसे मिलेगी लेकन सुनिये गरबान जी मैम साब अगर इस साब फिर तश्रीफ लाएं तो इन अंदर आने देना साब जा चुप वहां खड़ी क्या आता रही हूँ सोच रही हूँ कि पिछले जनम में मैंने ऐसा कांसा बाप किया जो हूँ किसे पाला पढ़ा मेरे साथ रहना पढ़ा यही न यह भला मैं कैसे कैसे बख्वास बंद करो चलो पढ़ा करो पढ़ने का मूर नहीं है मूर पढ़ोगी नहीं तो किसी के आम बरतन मानना पढ़ेंगे उसके लिए भी आप कहानी आओंगी तुम एक सिद्धी और सरफिरी लड़की हो समझने की कोशिश क्यों नहीं करती हम सब तुमारी भलाई चाहते हैं तुम्हे एक नेक और शरिफ लड़की बनाना चाहते हैं क्या कहने वाकई आप मेरी भलाई चाहती है इसलिए आपने मेरी खुशी मिटा दी मेरी जिन्दगी दुभर कर दी काश आप भी किसी से मुहबबत कर दी और इसी तरह वो आपसे छेम ली जाती शुआप इनी हरकतों की वज़े से तुमारे डेड़ी तुम्हे अपने पास नहीं बुलाते जादी है तो मेरे हैं आपका उनसे क्या वास्ता बत तमीज कहींगी तमीज से बाग कीजिए अब मैं आपकी स्टूडेंट नहीं रूममेट हूँ तुम कभी नहीं सुदरोगी कभी नहीं कोशीश कीजिए मिस रॉय और देखिए वो बत्ती बुजा दीजिए मुझे नीं दारी है मेटरन जी क्या हुआ? आप रो क्यों रही है? कुछ नहीं मुझे माफ कर दीजिए आएंदा मैं आपको कभी परेशान नहीं करूंगी ऐसा कुछ नहीं मेना जाओ तुम सूचाओ क्या बात है? आपके आँखों में आँसों अच्छे नहीं लगते तुमने इन आँसों को आज देखा है लेकिन इहीं आसों मेरी अद्धूरियों नफरत बरि जिन्दगी के साथ ही है मैं भी इस दुनिया में अकेली हूँ मेरा भी कहीं कोहीं अपना नहीं आप अकेली क्यों रहती हैं? क्यों दुनिया को नफरत के नजर से देखती है, आपने शादी क्यों नहीं की? मजबूरी, तुमने कहा था ना, मैं भी किसी से महपत करती और वो महपत मुझसे छीन ले जाती तो आपने भी किसी से महपत की थी, किसने वो आपसे छीन ले? भगवाने, जिसे दुनिया वाले दयालों समझते हैं, उसी ने मेरी महपत का मजाक उड़ाया, मुझे जलील किया अब सिर्फ एक याद वाकि है, मिला, तुम जिस मैट्रून को दिख रही हो, वो इनसान नहीं, एक इनसान की जिन्दा लाश है अब सो मौत ही मेरे दर्वाई कहान को ख़त्म कर सकती है इसलिए मुझे दुनिया से नफरत हो गई, मेरी दुश्मनी इनसान से नहीं, भगवान से है, जिसने मुझे मरने नहीं दिया लेकिन इसमे भगवान का क्या दोश है, अगर उस मक्कार ने आपको धोका दिया नहीं, उन्होंने मुझे कोई धोका नहीं दिया वो तो मुझे बहुत प्यार करते थे, हम जीवन में एक दूसरी के साथ ही बढ़ना चाहते थे यहां तक कि शादे की तारीख भी पक्की हो गई, फिर क्या हुआ? फिर, फिर मैं बहुत बीमार हो गई, मुझे सैनेटोरिय में दाखिल होना पड़ा वहां वो हमेशा मेरे पास रहते थे, मुझे हिम्मत दिलाते थे लेकिन फिर भी मेरी तबियत दिन बर दिन खराब होती गई, डॉक्टर भी नाउमिद होने लगे और एक दिन पता चला, कि मुझे टी-बी हो गई है, टी-बी का आखरी स्टेज डॉक्टर, एक बात बताएं, क्या यह बीमारी एक से दूसरे को भी हो सकती है अगर कोई मारीज के साथ ज्यादा संपत में रह तो नहीं, मैं यह नही होने दूँगी मैं यह नहीं होने दूँगी मेरे बीमारी उने नहीं होने चाहिए डॉक्टर, आज तक मैं अपने आपको दोक्ता देती रही लेकिन आपने सच पता देना चाहती हो. मैं आपसे प्रेम करती हूँ. मैं आपके बग्न जिन्दा नहीं रह सकती. लेकिन आपकी शादी होने वाली है? शादी? उॐ मेरी सिंदिगे की सबसे प्रन भूलती है. जहां प्रेम नहीं होता. महाँ शादी करके मैं अपना जीवन बरभाद का मैं नहीं चाहती जब मैंने पहली बार आपको देखा तब से मैं आपकी हुई चुकी थी कौन, आपके हुने आले पती थे उन्हें गलत पहमी होगी, मैं उन्हें अभी बुलागा मैंने डॉक्टर, अब उन्हें बुलाने से कुई फायदा नहीं मर्द सब कुछ परदाश कर सकता है लेकिन बेवफाई नहीं और मैं अच्छी होगे लेकिन मैं उससे दिन बर चुकी थी जिस दिन उनके चरह मुझसे दूर चले गए तब से मैं इसी आद में चल लही हूँ और चलती रहूंगी नहीं मेटलन जी, ऐसा मत कहिए मैंने आपको गलत समझा आज मुझे पता चला आपके दिल में कितना दर्द है आपने कितना बड़ा त्याग किया मुझे माफ रहती है रहती है रहती है डाक्टर मैं सुई नहीं लगवाँगा मैं जानता हूँ कि अब मेरा आख भी वक्त है मेरे श्रीर को और दुख मत दो मुझे शांती से मरने दो राम नाम सत्य है डैट डैट आप हम लोगो छोड़ के मत जाईए डालिग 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 बगवान तुमें सद बुद्धी रहती डिलीप नहीं आया मैंने तेलिगराम दिया डाश तुभी मेरे आखरी वक्त पर आगे मिलेता तुछा ही था ना पैस दूवान में राम ममम ममममि मम ममम ममम कम मममम प्लीज कम यह ममम डेड़ी मेरा डेड़ी तो मरने वाला है मममम लेकिन ममममम लंडन में ऐसे मौके पर नहीं रोते मममममममम मरने वाले इक आत्मा को तकलीव होती है ममी, हम लोगों के मरने से पले कपडे बदने हैं ड्रेस चेंज करना पड़ता है, फर बीर सॉकिल जे हाँ ममी, आपको काली साड़ी और काला ब्लाओ मेरे को काला सूट और काला बूड परना पड़ता काले कपडे पहलने से इनका भूद नहीं बलेगा ममी No, no! tracks, मामी, डेडी की अर्थी… Don't cry! Don't cry! मामी, डेडी की अर्थी Indian style में उठाइगे या English style में Of course, English! तो करजा तुरा मारी पड़ेगा Never mind! Never mind! चला मामी, डेडी के मदने से पले हम लोग चलके कोस्ट्यूम बदल ले मामी तेकर दार साभ आपको कुछ नहीं हुआ डाक्टर साभ वो तो मैं भी जानता हूँ कि मुझे कुछ नहीं हुआ ये सब कुछ मैं जानबूट कर रहा हूँ आपने देखा नहीं मेरे जीते दी इन लोगोंने मेरा बोलो राम कर दिया है दिखिए जो मैं आपसे कहता हूँ आप वही कीजिए सब्सक्राइब अब आप मेरी मृत्यों की घोचना कर दिखिए है हमारे पास माइपिश है इसके पुछ कर दिखिए मारे पुर में इसकी जाइब चारओ कर दिखिए इताजी बिकादीनी अवर फादर इस ओओ अवर न या या वर देटर हो जी देखलिखिजी है सबस्टेजी है पिताजी ममी पिताजी पिताजी ऑप वंकिला चौल के शिरो हुआए नो आगया चुकरे पिताजी चुकरे बिरे शुकरे मेगवन का पिटाजी तो यह मुझे जिन्दा जला देते डैडी आप जिन्दा हैं ममी आप अभी तर सुहागन हैं ममी हम तो समझा आपका हनी भूत बन गया देख ले राड़ी वहा ने चुना तुनो तुन जाओ और दोनो अपने बदल करा आओ ममी चुलाओ चेंज करते हैं आई बेडा बगवान के लिए मुझे इस अंग्रेजी सरक्स से बचाओ इनको तो बगवान इसमाल सकते हैं तु बिलकुट ठीक कहता है यह वस्तुम्हे हमारे बस्त की नहीं है अपना गार जाड़ के नीचे आ गाई तो बापू इसमा देग लिए अचा पापू, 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 दरने की कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा, यहां कोई first aid box नहीं है, कोई doctor नहीं है, ऐसे accident में मजदूर का इलाज कौन करता है, भबवान, काम करना और काम करते करते मर जाना, यही इन मजदूरों का जीवन है, doctor बापू, यह मुन्ना बैग लेकर क्यों नहीं आया, पुद्ली, तू जाकर बैग लिया, अच्छा, हजूरत को चोट लगी, इसलिए हम यहां आए हैं, तुसकर यह मतलब नहीं कि हमारा काम बंद हो जाए, जाल को काम, उठाज मन, उठाज यह का करने आप, तुम होरी जजुरत, जानते हम कोन है, शैतान, शैतान, जी हाँ, गरीब मजदूरों पे हंटर चलाने वाला शैतान की सिवा, और हो ही क्या सका है, यह हमारा इलागा है, यह हमारा हम चलता है, निकल जाए है, मैं डॉक्टर हूँ, इसका इलाज करना मेरा जब तक मरिश ठीक नहीं होगा, मुझे यहां से कोई नहीं निकल सकता, हम तुम्हें धक्के देकर बहार निकल सकते हैं, भगवान से डरो चौदरी साहब, गरीब को इतना मत जुकाओ के वो जुक कर ऐसा उठे के तुमारी गर्दन पकड़ ले, गर्दन पकड़ ले, इस रोजी इंसान को लाचार बना देती है, मालूम होता है, इस इलाके में नहीं आया हो, दो बार यहाने के अमत ना करना समझे, जो किदार, जी हज़ूर, जुम्हें कर लेजा यहां से, तुम लोग क्या कर रहे हो, काम करो, बिठा दिली, आई वस थौटिंग, थौटिंग न बाष, तुम यहीं रहो, मैं तुमें एक बहुत बड़ा हस्पोटाल बनवा दूगा, हॉस्पिटी बनाकर क्या होगा, इस देश में डॉक्टरों की कोई कदर नहीं, इंग्लेंड में बहुत पैसा मिलेगा, मुझे पैसा नहीं चाहिए, मैं यहीं डॉक्टरी करूँगा, हमारे देश में डॉक्टरों की बहुत जुरूरत है, जंगल में काम करने वाले मजदरों का दवादारू भी नहीं मिलती, उनके मालिक उनकी तरफ ध्यान भी नहीं देते, वो बिचारे बिना इलाज के मर जाते हैं, इन जंगली लोगों में डॉक्टरी करेगा, नेट्यों तो बनेगा, हरिबल, पिता जी अगर आप इजाज़त दें, तो मैं गरीबों की सेवा करना चाहता हूँ, अरे बेटा, मेरी तरफ से तुम्हें इजाज़त है, गरीबों की सेवा जरूर करो, लीडर बनेंगे, बाप बेटे लीडर बनेंगे, वाँ, यहां से जाना नहीं, तुम घरीबों की सेवा करो पैसा मैं लगाओंगा थांच्छ प्रश्री मैं तुम्हारा दुख समझती हूँ सब लड़कियों अपने अपने घर चली गए जिर्में ही अकेलिया रह गई हूँ दिल छोटा ना करो मीना तुम्हारे पिताजी का ख़त जुरूर आएगा और फिर तुम अपने घर चली जाओगी तुम्हारे प्यान ने मुझे सुकून दिया था लेकिन तुम्हारे जाने के बाद फिर मैं भी यहां केली रह जाओगी आप भी मेरे साथ मेरे घर चलीए ना हम दोनों एक साथ रहेंगे नहीं मेना अब तुम्हें कॉलेज जाना होगा फिर तुम बड़ी हो जाओगी तुम्हारी जिंदगी में भी बहार आएगी लेकिन एक वादा करो मीना जब तक मैं जिन्दा हूँ तुम मुझे मिलती रहोगी चलो सर्दी बहुत है कहा है वो चिथी जिसमें मुझे कश्मीर जाने को कहा है मालिक ने कहा है मीना जी को छुटियों में कश्मीर भेज दिया जाए उनका यहाँ आना मालिक को पसंद नहीं अगर और पैसों की जुरूरत हो तो खत लिख दीजे पैसे भेज दे जाएंगे चलो यह तो अच्छा हुआ तुम्हें भी इजासत मिल गई अब तो तुम मेरे साथ चल सकती हो नहीं मैं कश्मीर नहीं चलूँगी मैं अपने घर जाओंगी और अपने पिताजीन से पूछूँगी कि मैंने आपका क्या बिगाड़ा है जो आप मेरी सूरस तक नहीं देखना चाहते मेना मेरी बात मानो और घर जाने की जित छोड़तो उन्होंने तुम्हे वहां नहीं बुला उसकी भी कोई वज़े होगी नहीं मेटरन जी मुझे मत रोकिये मुम्किन है मेरा ये घर जाना पहला और आखरी हो मैं जाओंगी मेटरन जी नहीं मेरे होगी बुछान एंचे मेरे मदरि कम वेका करर मसब और रहना धूछान कर्या पृव थोम सा लगे मेरे झालवन काली अल्वान पहलवान szerdit सामाण पारओड पहतो, जो, जूमन बच्चा, कैसे हैं तुम? हम ये जंगल का बहुत बरा डॉक्टर है, डॉक्टर फ्राद, लेकिन डॉक्टर तो वो अदली बाबू है आप, वो तो हमारा कंपाउंडर है, वो मेरा कंपाउंड में रहता है, लेकिन आइस्ता एक दिन वो भी डॉक्टर चीतर बन जाएगा, तुमारा साथ, क्या हुआ, डॉक्टर, बहुत दुखता है, दुखता है, तो बात नहीं, मैं तुम को तकलीफ ने देंगी, मैं तुमारा बेटे को तपास करेंगे, तुम इनका बेटा है, नहीं डॉक्टर, मैं इसके साथ मेरा शादी होने वाला है, आइसी, तो तुम जुमन के बेटी के मन के जुमर प्रूतलया है। हसता क्या है तुम बार जाओ, बाइदा रहा। छलाव। मिस्टर जोमाण, तुम को तुमारा वरत लावरत लावत लावटा नहीं दिया। नहीं दाक्टर, बस एक बेटी दिया है। अरे बेटी, एक दाक्टर को परनाम कर। God bless you, God bless you, नहीं, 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 तुम मेरा पाउ मत चूओ, पाउ तो भगवान का चूओता है, तुम मेरा सीने से लग जाओ, मैं तुमको फ्यार खरेंगे नहीं जानता बाबा, यह आजकल नए धनका बूशाए बैबेरा पास करओ, उसी तरह आजकल जायदा बचा लोग हो ज Żाइदा आज बीमार को दून का पता है अच्छा अच्छा बेटी जो तपास कराओ बेबी इजर कोई दूसरा फ्लंग है वो क्या है? वो इसी चलो उदर चलो हम तपास करेंगे God bless you, God bless you बेबी इसमर तुम लेट जाओ नहीं लेट जाओ धरो नहीं लेट जाओ वेरी गुद बेबी वेरी गुद बेबी अब तुमारा नारा दिखाओ क्या? आमेन नारी दिखाओ नारी यस वाद बीटिफुल कलाई कोई बात नहीं अब थोड़े जबान निकालो नहीं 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 चास्मर्श कुछ नहीं देखता थोड़ा नस्दीक आना परेगा बापो देखो नहीं दाडियल क्या कर रहा है अब तुम इदर मत देखो तुम मुंडे उदर करो ने तो तुमको तकलिफ होगा मुंडे उदर करो वेरी गुद बेबी जबान निकालो वेरी गुद प्यूटिफुल जबान अब हम तुमारा दिल का धरकन सुनेगा God bless you अरे ये क्या कर रहा हूँ मैं तुम ही नहीं करने दूँगी गुटू तु अरे तु यह क्या कर रहा है दाक्टर तुम क्यों हो गया तुम इदर क्यों देखा फिर से मैं देल का धरकन सुनता तुम काम भी बन करो उदर करो मूँ उदर मूँ करो मेरे कुछ सफास करने दो पुटली मैं तेरे बिना जिंदा नहीं रह सकता देखना मैं तेरे गम में कितना मोटा हो गया हूँ अरे हाँ एक बात याद है मैं भाईया से बात की तु तेरे बुड़े के लिए बिलकुन दरना पुठीक हो जाएगा चल मेरे साथ लेकिन यहासे चुटकारा कैसी मिलीगा मैं तु चले चलता हूँ अब तु मेरे चला किते मैं कालिया को भी उल्लू बना की यहीं पुटा जेता हूँ तु में जाओ थाजा होँ तुम्हारा जेंगल हुए का मैं उड़ा ही सपावार कैसे जाओगा कोई बात नहीं तुमारे जेगा तुमारे बेट जाएगा रे लिए यहान्य भी मारे बेटिया के हूँ कर्ण्य होमत्य नहीं आखए बबोलszy हगरा को ना हम तुम्हारा बापू का बापू है तुम चाओ जाओ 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 God bless you खा लिया जी साफ तुम दो बातली बेवडा लाओ और इसको फिलाओ और एक आने का लाल मिर्ची लाकर इसका आख में पांच-पांच मिनिट में डालो बहुत अच्छा साफ भूक लगता तो इसको अद्रक का पानी में डामर मिला के खिलाओ बहुत अच्छा साफ God bless you मेरे जंगली कबूतर मेरा दिल एक मंदर बस है जिसके अंदर तेरी तस्वीर जानाना के मैं हूँ तेरा दीवाना आ, आ, आ ये तेरी चोंच मेरी चोंच से कैसे मिलेगी बहुत हैरान हूँ दिल की कली कैसे खिलेगी ये तेरी चोंच मेरी चोंच से कैसे मिलेगी बहुत हैरान हूँ दिल की कली कैसे खिलेगी जो मिल जाएं ये दो सोचे तो दुश्मन मिलके ये सोचे के तू है मेरी दीवानी या मैं हूँ तेरा दीवाना मेरे जंगली कभूतर मेरा दिल एक मंदर मेरे जंगली कबुतर मेरा दिल एक मंदर बसी है जिसके अंदर तेरी तस्वीर जाना ना कि मैं हूँ तेरा दीवाना लगे जो प्यास तुझको खून बेंपना प्ला दूं तेरी खातीर जो मर जाओं बड़ा ही काम कर जाओं यही है मेरा अफसाना कि मैं हूँ तेरा दिवाना मेरे जंगली कबूतर मेरा जिल एक मंदर बसी है जिसके अंदर तेरी तस्वीर जाना लूँग मैं हूँ तेरा दिवाना काहा है मेरी मीना, मीना, मेरी बेटी, क्या, सच मुछ तुम मीना हो, नहीं, नहीं, हाँ, मैं ही मीना हूँ, नहीं ताल से आई हूँ, सच, मेरी बेटी, आरे, तु कितनी बड़ी हो गई है, ठैर, ठैर, मुझे, मुझे जीव है, के देख ले देते, क्या हुआ, रो क्यों रहो, कौन हो तुम, नहीं पैचाना अपने रामरतन चाचा को, मेरी डैडी कहा है, मुझे ले चलो ना उनके पास, अब तो मुझे पहचानेंगे भी नहीं, ले चलो ना मुझे उनके पास, नहीं, वो इस वक्त किशी से नहीं मिलते, अपनी बेती से भी नहीं मिलेंगे, बरसो बाद मैं घर आई हूँ, उन्हें देखने के लिए तरस रही हूँ, मैं जानता हूँ बेती, पर मेरी बात मान दे, तु सफर से आई है, ठक गई होगी, चल मैं तुझे कमरा दिखा दूँ, तुझे गुसल के लिए गरम पानी लाता हूँ, फिर तुझे गरम-गरम खाना खिलाता हूँ, फिर कल सुबह मालिक से मिल लेना, चल, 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 प्रण सनल яв मेरी बेना, चल, तु सिह सा ज होगी, तु जाज हा हूँ, तु सिह घ्मल इक कमरा खूइ. डैदी डैदी, मैं आ गई डैदी, डैदी मैं हूँ मीना, आपकी बेटी डैदी, आप बोलते क्यों नहीं डैदी, आप ऐसे क्यों सोए हैं डैदी आपकी, आराम से सो जाएए आपकी, आराम से सो जाएए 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 कर दो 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 कर नहीं बैचाना मुझे, मैं हूँ मीना, आपके बेटी, नहनी ताल से आई हूँ जिति रहू, वगर तुम यहां क्यों आई? मेरे एक्जाम्स खतम हो गए, वहां की पढ़ाई भी खतम हो गी, तो फिर मैं वहां रहे के क्या करती? लेकिन, लेकिन हमने तुम्हें कश्मीर जाने के लिए लिखवाया था, रुपए भी भजवा दिये थे, तुम वह गई क्यों? मुझे कश्मीर से कोई दिलचस्पी नहीं, मैं अपनी घर आना चाहती थी, आपसे मिलना चाहती थी, आपको देखना चाहती थी तुमने अच्छा नहीं किया, तुम आज ही वापिस चली जाओ, क्योंकि यहां राना तुम्हारे लिए ठीक नहीं है क्यों, डैडी, आप मुझे हमेशा अपने से दूर क्यों रखते हैं, पास क्यों नहीं आने देते क्योंकि इसी में तुम्हरी बहलाई है, और इसी लिए हमने तुम्हें हॉस्टल में रखा था मैं समझी नहीं, तुम्हारे समझने की जरूरत भी नहीं डैडी, अगर आप मुझसे नफरत करते हैं, तो इतना बता दीजिए कि मेरा कुसूर क्या है, फिर मैं यहां कभी नहीं आओंगे तुम्हारा कोई कुसूर नहीं, फिर भी तुम यहां नहीं रह सकती डैडी, यह ख्याल है, कोई हमारी बात नमाने, यह हमें बर्दाश्ट है लेकन डैडी, बैडी, हमें जो कहना तो तुमसे कह चुके, जितने रुपे चाहिए राम रतन से ले लो, और आज ही चली जा रहा हूँ मुझे घर से निकाल दिया, मैं यह कभी नहीं आओंगे कान खूल कर सुनो बैटी, ना तुम रो सकती हो ना इस घर से जा सकती घर के मालिक ने मुझे यहां से निकाल दिया, फिर तुम को रोते हो मुझे रोकते वाले मैं कौन होता हूँ, इस घर का नावकाद चाचा, अब मुझे मत रोको, पंद्रा साल बाद घर आये हुए लड़की को जो पिता गले से नहीं लगाते जो उसको घर से निकल जाने का हुकम देते हैं, वो अब मेरे पिता नहीं रहे चाचा, आज मैं सच मुझे अनात होगी नहीं, मालिक को तुमने गलस समझा है, वो भुरे आदमी नहीं है मैं तुम्हारे दिन की हालत जानता हूँ, और मालिक को भी अच्छी तरह से पहचानता हूँ, इसलिए कहता हूँ बेटी तुम मत जाओ बेटी, अब मैं बूला हो गया हूँ, मेरे बाद उन्हें तुम ही समाज सकती हूँ चाचा, यहां रोक कर क्यों मुझे और सलील करवाना चाहते हूँ मुझे जाने दो, तुम्हें मेरी कसम, तुमने मुझसे हमदर दी जताई अब जाते वक्त तुम्हारा ही आशिरवाद चाहती हूँ बेटी, नहीं मन दे, तु जाओ, भगवान तुम्हारी रक्षा कर देखा यह लो, यह तुम्हारी दी है, लो अब मुझे इसकी जुरूरत नहीं, अपने मालिक से जाके कह दो, कि उनका रुपया मेरे लिए जहर है उसमें प्यान नहीं, फर्स की बद्बू है इसमें फर्स की बद्बू नहीं, ममता की खुश्बू है बिटिया पंधरा साल से इसे मैंने सम्हाल के रखा दू लो, पढ़ो इसे, पढ़ो तुम्हारी माँ हाँ मेरी लाडली मेना, बहुत बहुत प्यार मुझे मालूम है कि मेरे जिनकी खत्म हो रही है इससे पहले मैं तुम्हें कुछ कहना चाहते हूँ बेटी, उचाहे तुमसे नफरत करें, बुरा बरताव करें तुम उन्हें नफरत से नहीं, प्यार से देखना अगर तुमने सुधर सकी, तो मेरी तड़ती हुए आत्मा को शान्ती मिलेगी तुम्हे मेरा आशिरवाद, मेरा प्यार, तुम्हारी मा मा चाचा, यह अपनी कसम तो और देखे, मैं यही रहूँगी कभी नहीं जाओंगी यहाँ साच भुष्या, मेरी अची भुष्या, मेरी अची भुष्या अची भुष्या अची भुष्या राम रतान, सोड़ा क्यों नहीं रखा है बगार सोड़ा के विस्की रख दी यह हो क्या गया तुम्हे आज पहली बार यह गलत ही किसलिए माफ करता हूं आएंदक तुम्हे हमने चले जाने के लिए कहा था तुम गई जाने जाओं तो कहा जाओं मेरे लिए कहीं भी जगए नहीं कहीं भी जाओ, शिम्ला, मसूरी, कश्मीर लेकिन यहां से जाओ, इसी बाग मैं मजबूर हूँ, मैं यहां से नहीं जाओंगी बच तुमीज जाओ यहां से, निकल जाओ अरी, मौर खाती है डैडी, आज मैं बहुत खोश हूँ खोश? क्योंकि आपने मुझे माना और मारने का हक सिर्फ उसी को होता है जो प्यार करता है नॉंसेंस, हम किसी से पैर नहीं करते तुम एक लड़की हो वरना वरना क्या डैडी मुझे जान से मार डालते अगर इससे ही आपको खुशी होगी तो जरूर मार डालिये लड़की तुम यहांसे चली जाओ तो अच्छा है क्यों डैडी क्योंके हम इंसान नहीं यहां तुम्हारी जल्ड़की बरबाद हो जाएगी हम यहां के लिए रहना चाहते हैं यहां आम किसी का दखल नहीं चाहते है जितने रुपय चाहू राम रतम से लेलो और चली जाओ अहांसे मुझे रुपय नहीं चाहिए मैं यही रहूंगी, यहां रहने का मुझे पूरा अधिकार है भगो मत, यह हमारा घर है, इस घर में हमारा हुकम चलता है किसने तुम्हें यहां रहने का अधिकार दिया आप ने, इस घर में मेरा जन्म हुआ है ये मेरे पिता का घर है, आप मुझे यहां से नहीं निकाल सकते अच्छी बात है, अगर यही तुमारी जिद है तो क्या डैडी? तो तुम यहां रह सकती हो, मगर अपना चेहरा में कभी ने दिखाना, इस कमरे में कभी ना आना तेंक यू डैडी, आज आपने मुझे अपनी सेवा करने का मौका ज़िए नॉंसेंस, हमें किसी की सेवा नहीं चाहिए, हमारा कोई नहीं, इस दुनिया में हमारा कोई नहीं ऐसा मत रहिए डैडी, मैं हूँ आपकी, मैं क्यों तंग कर रही हु हमें, जब हमने तुम्हें रहने के लिए कह दिया, जाओ यहां से जी डैडी, अगर सोडा खतम हो जाए, तो मुझे आवाज दीजिए रामरतन से काओ, उसको मैंने छुट्टी देती है एक नोरि दिकाय दे रहा.. मुझे कुछ नहीं दिकाय दे रहा मुझे कुछ नहीं दिकाय दे रहा रुक जाओ हुए! एक कुहरा बड़ा खतर्नाक होता है वहिं जे रुक जाओ है! मीना, मीना, मीना दिलिप, मीना, वैसे खड़े रहो, मुझे तुम्हे जी भर के देख लेने दो, आज मुझे मेरी मुहबत वापस मिल दी, मुझे मेरी दिलिप मिल गया, दिलिप मुझे ऐसा लगता है कि खुशी से मैं पागल हो जाओंगी, मुझे अपनी बाहूमें लेलो मत रो मीना, मत रो, बैटओ, बैटओ जो खोरा हमारे बीच आगया था आज वो हड़ गया मीना मत रो मीना मत रो ये वक्त रोने का नहीं, ये वक्त हमारी खोश्ची का है हमने मेलन का तुम मज़े छोर के क्यों चले गए अपनी मीना का धर भी ख्याल नहीं गया जब मुझे पता चला कि अचमनिकल्ञ जोड़के हमेशा के लिए चले गए तो मुझे यकीन हो गया कि सुख और प्यार मेरे नसीब में ही नहीं है मैं वह अभादल हूँ जिसे कभी किसी का प्यार नहीं मिल सकता ऐसा मत सोचो, मेरा प्यार हमेशा तुम्हारे साथ ही जब मुझे पता चला कि तुम्हे रस्टी केड करने वाले हैं तुम्हे तुमसे मिलने होस्टल चला आया लेकिन तुम्हेरे मेटर ने मुझे निका दिया मेरी वज़े से तुम्हे कोई तकलीफ पहुंचे यह मैं कैसे बरदाश कर सकता हूं मेना लेकिन मुझे पूरा भरुसा था कि एक न एक दिन मेरी खोई हुई जिन्दी की जुरूर वापस आजाए आज तो मुझे मिल गए मुझे सब कोच मिल गया मेना सब कोच मेना अब मझे चोर के कभी मच जाना जुल्फ बिखराती चली आई हो पेजी सोचो तो जरा बदली का क्या होगा बदली का क्या होगा जुल्फ बिखराती चली आई हो एजी सोचो तो जरा बदली का क्या होगा हाँ हाँ बदली का क्या होगा आँख शराबी तेरी उसमें गुलाबी डोरे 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 आँख शराबी तेरी उसमें गुलाबी डोरे शर्म के मारे दहकें गाल ये गुरे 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 शर्म के मारे दहकें गाल ये गुरे गुरे आग भड़ काती चली आई हो आग भड़ काती चली आई हो ए जी सोचो दो जरा शोलो का क्या होगा जुल्फ बिखराती चली आई हो ले बैठी हैं हमको ये अनजान अदाएं हाँ ले बैठी हैं हमको ये अनजान अदाएं छोड के दर को तेरे बोल कहा हम जाएं हाँ हाँ छोड के दर को तेरे बोल कहा हम जाएं जाल फैलाती चली आई हो जाल फैलाती चली आई हो एजी सोचो तो जरा पंची का क्या होगा जुल्फ विखराती चली आई हो एजी सोचो तो जरा बदली का क्या होगा है हाँ हाँ बदली का क्या होगा क्या सोच रही हूँ कि हर लड़की का यही अर्मान होता है कि उसका अपना घर हो वो घर है तो तुमारा वो घर मेरा नहीं डैडी का है मुझे तो एक ऐसा छोटा सा घर चाहिए जहां तुम हो मैं हो और और आट बच्चे ओ नो ओ येस तुम तो फिल्म की हीरोइनों की तरवाते कर रही हो जो शादी से पहले ही कहने लगती है कि मुझे आट बच्चे चाहिए मुझे दस बच्चे चाहिए अनो ये नाममकिन है क्यों नाममकिन है अच्छकासे डॉक्टर हो क्या कमी है हमारे पास हमारे पास कमी नहीं लेकिन ये हमारा फर्ज है कि हम देश की आबादी न बढ़ाए चांती नहीं हो हमारे देश में अनाज की कितनी कमी है तो फिर अनाज की पैदावार बढ़ाओ, बच्चों की क्यों कम करते हो? अनाज की, लेकिन बच्चे भी नहीं बढ़ सकते, आठ नहीं सिर्फ दो, एक लड़का, एक लड़की नहीं, चार लड़के और चार लड़कियां देखो मीना मुझे नाराज मत करना, इस बात का समझता नहीं हो सकता, सिर्फ तीन ठीक है, शादी के बाद देख लूगे, लेकिन अब तो चनू, बहुत देर हो रही है, में जुझे राद देखती होंगी उनको अकेले रहने दीजिये, आप मेरे पास बैठिये, हमारा अभी तक जी नहीं भरा अच्छा, तो फिर गाईए ना, के दिल अभी भरा नहीं तुमने इस घर में आने की हिम्मत कैसे की? हमारे सवाल का जवाब तो, तुमने इस घर में आने की हिम्मत कैसे की? मुझे नहीं मालूम था, कि ये आपका घर है तो फिर किसका घर समझ के तुम यह चली आईए? मुझे मीना ने यहा आने के लिए लिखा था मीना से तुम्हारा क्या वास्ता? मैं उसकी हॉस्टिल की मेटरन हूँ I see यह बात मैं मालूम नहीं ते वरना तुम्हरी जेसी जली लहुरत का सायब यह मुत पर नहीं पढ़ने देते परेशान होने की जरूरत नहीं हम तुमसे यह न पूछेंगे कि तुमने हमारे साथ बेवफाई यह हमें बर्बाद करने की कोशिश्ट्यों की मकेली आई हो यह वा डॉक्टर भी साथ आया है मकेली आई हो मकेली हो क्यों कि तुम्हें धोखा देने की आदत हो गई जी नहीं अचानक आपके मिल जाने से मैं मैं अपने होश वह वाज खोगे दिया हूँ तुम्हें कुछ कहने का मौका दीजिए हम तुम्हे एक मिनट का बग देते निकल जाए हाथ पे पहने मेरी बात तो सुनीजिए हम कुछ ने सुनना चांजिए आपके मेरी पारे में गलत पहनी लाए अरत पहनी गलत पहनी नहीं हाकिकत है अपने जी किया दोश में रही है लेकिन पहले मेरी बात सुनीजिए फिर जो जी चाहे कीजिए जो सुनना था सुन चुके देख भी चुके बेतर हमें जादा तैशने दिला निकल जाओ नहीं से निकल जाओ बेवफा औरत मत्यों हमारे पैर वारना जो हमें उस दिन करना चाहिए था वो आजगर बैठेंगे रामेतन इस औरत को इसी वक्त धर्के देकर बहार निकाल दो मुच्छ मुची मुचाय क्यों चलियंके मुची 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 क्यो Εमन उसा निकल दिया निकल दिया हमसे बगाएर पुछ तुमने उसे क्यों बलाया था मैंने सोचा कि शायद इस कर में मेरा भी अधिकार है शायद तुम्हें नहीं मालूम कि वो एक पचलन औरत है नहीं डैडी वो ऐसी नहीं है मैं उन्हें जानती हूँ वो एक दुख्या औरत है जिन्दगी वाथ ज़िए जब तुम पैदा भी नहीं होते तब समसे जानते हैं क्या जानते है डैडी यही कि उसने वह बात तुमारे सुनने लाइक नहीं है नहीं तुम से कह सकते है नहीं डैडी यह गलत है आपको नहीं मालूम, में चिंज नहीं मुझे कहा था कि क्या बात है जोकिदार हुजूर मजदूरों ने जंगल में काम बंद कर दिया है कहते हैं जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी हम काम को हाथ नहीं लगाएंगी यह बंदूख हमने तुम्हें किसली दे रखी है लेकिन हुजूर, यह सारी बदमाशी ठेकेदार साहब के उस डॉक्टर लड़के की है उसी ने हमारे मजदूरों को भड़काया उसे गोली सोड़ा दो और उसकी लाश दमीन में गार दो धरो दिलावर से काओ के हाथियों को शराप पिला कर उन मजदूर उपर छोड़ दें वो नहीं जानते हो किस से ठककर ले रहा है जो हम भी चलते है आज हम लोगों ने जल्म के खिलाफ आबाज उठाई है और मालिक के जल्म का मुकाबला सिर्फ काम बंद करने से ही हो सकता है लेकिन इसके लिए हमें कुर्बानी करनी पड़ेगी मालिक हमें तबा करने के कोशिश जरूर करेगा अगर हम शांती से मुकाबला कर सके तो जीत हमारी होगी दिलिप दिलिप तुम यहां से चले जाओ तुम्हारी जान खत्र में है प्लीज यहां से चले जाओ दिलिप नहीं मीना, अब तो इन लोगों के साथ मैं और मेरे साथ इन लोग तो इन लोगों भी यहां से चले जाने को कहो दैजी ने हातियों को शराब पिला कर इन लोगें की बस्ती को बर्बाद करने का हुकम दिया है ठीक है, हम हातियों के पेरों के नीचे कुछल जाएंगे लेकिन सुम के सामने कभी सर नहीं चुकाएंगे यहां से चले जाओ दिलिप, जिद मत करो, प्लीज, मेरे लिए यहां से चले जाओ नहीं मीना, नहीं, ना तुम्हें खुच जाओंगा ना इन लोगों के जानी दोंगा अगर एक इनसान दूसरे इनसान की जान लेने पे तुला है, तो यह भी हो जाए लेकिन मीना, तुम यहां से चले जाओ नहीं दिलिप जाओ, मीना ये तुम्हारा मामला नहीं, यह तुम्हारा से चरी जाओ, जाओ मीना नहीं दिलप, अगर तुम यहां से नहीं जाना चाहते तो मैं भी तुम्हारे साथ रहूंगी तो जा रहो, इधर आओ, बैठो मैं उजगी तुम्हारा से फिर्बट्टी तुम्हारा क्या जाओ, क्या हो! हर्ब मैं दीपिऴ्गा राओ तुम्हार! बंब मैं ऌर्फा बीच्मकर ले마 मिना मिदेग से चाह्यispर मिना, हट जाओ वहां से, मैं खाट जाओ वहां से, वरना हातियों से कुछ ले जाओगी अगर आप मुझे बचाना चाहते हैं, तो हातियों को रोक लीजे, वरने ये सब लोग कुछ ले जाएंगे हुमें उन कमीनों की फरवानी, तुम हट जाओ वहां से दो मुझे भी इन लोगों की साथ मरने दीजे, मैं यहां से नहीं हुटूंगी भुदूल जिद मत करो, हच जाओ वहां से, हच जाओ नहीं डैदी तुनदरी, बैक, बैक सुनदरी, बैक बैक सुनदरी सुनदर डैदी डैडी, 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 यह क्या हूँ आपको, दिले, अरे इंदर आओ, जल्दी, उठाओ इने, डैडी, दिले, डैडी, अभी तक होश में क्यो नहीं आए, गवरा नहीं है, वो अच्छे तो हो जाए नहीं है, हाँ मिना, हाँ, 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 तो बहुर इंदेशन अस हाँ, फपफ अजिा चाँ मुस म काँईगता है जुम्मन काका पुतली की सगाई तो मेरे साथ की है इसक वो मुन्ना से कर रही है अरे फिकर ना करकालिया मैंने छोकरी को अंदर बंद कर रखा है और जरा आने दे उस मुन्ना के बच्चा को जिस तरह गन्ये की गन्येरी बनती है न उसी तरह मुन्ना के बच्चे की बोटी-बोटी कारकर ना फ्यकदी तो मेरा नाम जुमन का-का नहीं है क्या? शु, शु, क्या कर रुई- और न भागजाए को पहले है उस गाली ने पुट्टे को भढ़गा है, इसलिए उसने मुझे अपन कर रखा है मगर क्यों? और मालूम कुलहारी तेज कर रहा है कुलहारी? अरे लकडी काटने वाला, कुलहारी नहीं तो क्या वूस तरह तेज करेगा? अरे इसलिए तेज कर रहा है, ताकि गुद्देरी की तरह तेपी पूती कर दे भवरामत मैं उसका कीमा बना दूँगा, पता है कैसे? पुछ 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 पको क्योंके मैं सता हूँ अरे यह सता सता क्या लगा रखा है? सता नहीं मनू, सती का मरत सता अब न मुझे कोई आग काट सकती, न कोई कुलहरी जला सकती न कोई पानी उला सकता, न कोई हवा बहा सकती यह क्या बक रहे हूँ? सब उल्टा बक रहा हूँ, लेकिन घबरा मत, दो मिनिट में सब सीधा कर दूँगा अब यह वता कालिया कहा है, वहाँ और तरा बुदा वही है, अब जाओ यहां से जाओ ना न को मेरे गरदन न कुलहरी लादे हो महा है न, यह पकाड़ कालिया, इस कुलहरी की धार देखी है अरे, इससे तो ऐसी पतली पतली गड़ेरिया कड़ेंगी के मज़ा आ जाएगा क्या हूँ को ने, वो आ गया जर्दा, जर्दा तू यहां हाँ, सर्दार मैं खुदी कुर्बानी के बकरे की तरह यहां चला आया मैंने बहुत बड़ा भाब किया है, सर्दार एक मंगेतर लड़की से प्यार करने इससे बड़ा भाब और क्या हो सकता है, सर्दार उठाओ यह कुलारी और कर दो मेरे टुकले-टुकले मैं जुग जाता हूँ, तू मार जो, सर्दार तो क्या तू पुतली से प्यार नहीं करता? नहीं, सर्दार मैं पुतली से प्यार नहीं करता मैंने तो धोका खाया है पुतली का प्यार तो कली से होगा वाह, बया मुशे और प्यार तुशे नहीं रे पगले, दोनों तुष्से ना रो बेटा, ना रो बापू, मैं पुतली के प्यार में अपना पुतला नहीं बनवाना चाहता। पुतली का और मेरा क्या में। मैं ठरा एक रईस बाप का बेटा, पड़ा लिखा, नौ निहाल, नौ जवान। और पुतली, पुतली एक शरीफ, पवित्र लकड़े काटने वाली की बेटी, अनपड़ और गमार, उसका जोर तो कालिये के साथ होना चाहिए, क्यूंके कालिया है जंगली, जानवर और बत्तमीज। एए, गाली देता है? बापू, मैंने गाली दी? नहीं बापू, मैंने तो सरफ फिल्मों के नाम लिए बापू, मैं तो यहाँ सिर्फ इसलिए आया हूँ, कि कालिये का रास्ता साफ कर दें, हमेशा किल दें। मगर वो तो तेरे नाम की माला रटती है ये गलत है बापू, ये गलत है इस तरह जोपड़े में बन करके मारोगे तो वो कभी नहीं मानेगी उसे तो प्यार दीजे बापू, प्यार बेटा, बेटा, मैं सब कुछ कर चुका हूँ नहीं बापू, आपने एक काम नहीं किया वो मुझे करने दीजे मैं अंदर जाता हूँ और उसे समझाता हूँ है, हमें उल्लू बनाता है नहीं बापू, बनेवे को बनाने की क्या दरूरत है तो मन काका, इसको अंदर जाने दो शायद इसकी बात मान ले हम तो दौनों बार बैठे हैं तूने जरे शभी को गल्ती की तै ये कुलारी देखी है मुझे गंडेरी के टुकले भी याद है तो बापू, मैं लड़की के पास जाओ जाओं अरे जा भी नहीं नहीं लड़की तो क्या अब इस घर का दर्वाजा भी छूना मेरे लिए पाप है भाईया कालिये अपने हातों से मेरे लिए ये दर्वाजा खोल देना दर्वाजा खोलना क्या? को हो तो दर्वाजे को तोड़ दूँ तोड़ना नहीं, खोल देना भाईया, मगर एक वादा करो, अंदर जाकर मेरी तारीफ करोगे मैं अरे तुखोल तो मैं सब कुछ करूँगा खोल दिया भाईया, जाओ, जाओ वादा पूरा करना पुतली मुझ से दूर रहो, मुझ से दूर रहो अब तो मैं परिस्तरी को नहीं छू सकता लेकिन मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो ये जो कालिया है ना ये बड़ाचा आजमी है ये खुद बखुद ये दर्वादा बन कर लेगा इसी में इसकी भलाई है अभी कर देते हैं कड़ी भी लगा देना लगा देता हूँ लगा देता हूँ मुन्ना मैं तुम्हारे बगर जिन्दा नहीं रह सकती हैं ये क्या ये क्या तु मुझे पपईये बनाना चाहती नहीं तु मुझे पापी बनाना चाहती है मैं भी तेरे बगर जिन्दा नहीं रह सकता अरे अरे कुछ तो अपने बाप का ख्याल कर बहुत है मेरी तारीफ कर रहा है, कान मेरे नजदीक ला ची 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 यह बसरी होगा, कभी नहीं होगा क्या कहा, अरे तुझे बेख शरम बनना पड़ेगा आज नहीं तो आगे भी तो यही होने वाला है, अगर तुम से जार करती हो ऐसा मैं कभी नहीं कर सकता बापू, बापू मेरा काम हो गया हम चलील, कमी नहीं कही के, निकल जाए यहाथ नहीं तो बापू के बतले मैं तेरी गंदेरी बढ़ाए पुतली, तुझे जो जी मैं तू कहले, मुझे कमी नहीं कहले मेरे बात मत भूला का लिए समाल ले लेकल जा उसली गुड मॉनिंग चौदरी सहाब कैसा गुड मॉनिंग कैसा गुड मॉनिग कैसी तब यह थे आपकी तब यह तो अभी तक ठीक थी लेकिन लेकिन मेरे आती खरब हो गई क्यों तुम्हे देखते हमें याद आजाती है कि तुम्हारी वज़े से हमारी ऐसी हालत हुई अच्छा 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 ज्यादा बाते करना आपकी लिए ठीक नहीं हम तो चुपी थे तुम्ही ने बात शुरू कर दी आम सॉरी नर्स इंजेक्शन दीडीडोक्र इंजेक्शन इंजेक्शन सुबह इंजेक्शन शाम कॉलेक्शन तुम डॉक्टरों की इंजएक्शा इड़ा ही क्या है कमाल है चाधरी शाब आप इतने दिलेर और मजबूत आदमी होते हुए भी एक जरा सी सुई के लगते ही बच्चों की तरह चीख पड़े तुम्हें का पता हमें कितना लगता है जरा अपने हाथ में चुबा के तो देखो चलिए आज तो ऐसास हुआ कि लोगों को भी लगता है तुम फिर कॉमेंडिसम डिसकस करेंगे तुम आप आराम कर लिजिए ठीक हो जाईए फिर जगडा शुरू करेंगे क्यों आज जो चलता हम सुनो सुनो डॉक्टर पहले को हमने तुमसे कहा था कि तुम आदमी खराब हो लेकिन डॉक्टर अच्छे याद है जी हाँ आज हम कह रहा है तुम आदमी भी अच्छे डॉक्टर भी अच्छे जी जा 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 थैंकिए तुमसे साब थैंकिए नर्स लो सुर्दार एक कश लगाओ ला भाई पुम आज़े लेख लगा है पुमम तो भाई कि अनुपु आज़ए लेको पुतली सारा दिन वक्री की तरह बकर-बकर चाती रहती है लटी नहीं करेगी तौन शा करेगी यह वो लटी नहीं यह सीधी लटी है सारी बस्ती में काना फूसी हो रही है मैं पेट में पाप किसी और गेले में बंदू नहीं होगा कुत्ते क्या बोलता है मैं तरहा खून पी जाऊंगा पुदिविधरा इधरा जो कुछ ये कुत्ता कह रहा है तरहा है बोलने क् población नहीं और अपने अप होंगा दो कहें मेомदी मिंगीा क्या यह दो क्या अपने हाप होंगा तो जो कुछ ये कुद्रहा थीक है? कामेडी! तुन्हे मेरी नाग कटवा दिए! पतली को जान से माँ डालने से कह तेरी इजग बचेगी? जिसका ये बाप है उसे से इसकी शादी कर दे ship! हाँ, बता कोन है कामीना? बापु बापु चाहिए तुम मेरी जान ले लेकिन उसकाराम कपिन नहीं नहीं, बताउगी मुन्ना physician काता हुझ नहीं बताउगी ध्यक्त्रकाया थेका थेका। रिष्जाम सक मेरे चूप लेखीk निजी दौड़ेजे मरे का खेंगे बाओीचे ढ़ स्कैम्ट तेत्यत्यु साहिए। डॉक्टर साब ने कहा होगा लेकिन हम कहने हमारे लिए सिगरेट पीना जरूरी है प्लीज पिलीजे हम दबा फेक देंगे उठाके नर्स क्या हुआ दबा ने पी रहें मैंने क्यों भी पी रहें आप दबा बाते में आप बहुत दुनों को बाद शिगरेट पी रहे हुआ जा कर रहें क्या वाजब क्या कर रहे हो जू जंगली लायर मेरे बेटे पर गंदा हिर्दाव लगाता है हम लोग रेपटेशन लोग है इज़त वाले हैं इसलिए ब्लैक मेल करकर रुपिया निकालना चाहता है इज़त की आर लेकर रुपिया कमाने का धंदा हम गरीब नहीं करते हैं मेम साब इज़त के लिए हम अपनी जान भी दे सकते हैं और अगर जूरुद पड़े तो जान ले भी सकते हैं इसे अरेस्ट करवा दो इसकी जरुदत नहीं मेम साब पुलिस के पास मैं खुच जाओंगा और कहूंगा मेरी बेटी की इज़त लूटने वाले मुन्ना को मैंने इस कुलहरी से मारा है मुझे पकड़ो जुमन भाइल शान्ती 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 बेटी जी हाँ बाबुजी ये सच है हम एक दुसरे से प्यार करते हैं रोज मिलते हैं और उन्होंने मुझे से शादी का भी वादा किया था इसलिए इसलिए क्या इसलिए कह दे कि मैंने अपना मुकाला करवा लिया जुमन भाई आई शांती से काम लो मार पीट से क्या होगा जो होना था सो हो चुका है अब तो इन दोनों की शादी कर देनी चाहिए इंपासिवल ये जंगली नेती हमारी बहु इंपासिवल ये जानवर मेरे मुन्ना का फादर इन्ला इंपासिवल इंपासिवल ये मुझसे बरदास नहीं हो सकता तुम्हें बरदास करना भी नी चाहिए मैंने तो ये कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा करने से तुम्हारी शान धूल में मिल जागी ये नो डाउट ये वह मां है जो आपनी शान के लिए अपने बेटे को भी कुर्बान कर सकती है तुम अपनी बेटी को यहां से ले जाओ चला दो कुलहडा मुन्ने पर आरजो मैर वो चंगली मेरे बेटे को माड़ा दे का अरे मारने दो ना ऐसे बेटे का मर जाना ही अच्छा है जो अपनी मां की इजट का ख्याल नहीं रखता नो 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 आइवाट माइस तुम्हारी मर्दी करो बस आँ आँ देखा जुम्हान बाई कैसा चक्कर चलाया है भले अंग्रेदी ढंकिया मगर आखिर है तो मा ही ना और दूसरे जुम्हान बाई बच्चों का प्यार कहीं पाप न बन जाए यह देखना माबाप का फर्ज होता है तुम जाओ और शादी की तज्यारी करो ठेकेदार साब ठेकेदार साब आपने नरी जद रख ली पगली पाओ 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 जीती रहो बेटी जीती रहो जीती रहो ठेकेदार साब ठेकेदार साब ठेकेदार साब ठेकेदार साब पुल, पुल पुल लो है। मैं पूसरर जी पूसर जी मुबारक बा दीजिये मेरी छादी की सिर वाध तो, पूसर जिर कर आई। अचरेवाध पूसरुधपरात चल बैटी, जल घर चल। कहीं मेरा बुड़्डा कर तेरे बुड़्डे की बात नहीं मानता तो तेरे बुड़्डे की कुलहरी मेरे गर्दन पर पड़ती और मेरे गर्दन फुटबॉल की तरह सीधा गोल में जाती मेरा बुड़्डा अच्छा है ना अरे बुड़्डा तेरा बाप वही तुम्हे कह रहा था पीड़ाजी अवे ओ नालाएक तो ये सब तमाशा तुम लोगों के खुद का बना हुआ था ये पैटब तेरो बेटा तुम दोनों के जोड़ी सलामत रहे जो बेटी आप तुम जल्दी भाकरब्रति घर जाओ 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 आपने तो कह था पकढ्या आप चौड़ दे गटम जाए önगर्ट है जाओ जाओ डादी डैडी, अभी तक आप खड़े हैं, बैच जाएए ना, और कुछ दिन आपको आराम की जरूरत है किस सुल्लू ने कहा मुझे आराम की जरूरत है, डाक्टर ने, मैं खूब समझता और तुम सब मिलके मुझे बिमार बनाना चाहते हैं कैसी बाते करते हैं आप डैडी, हम सब तो आपकी तंदृस्ती ही चाहते हैं, जूस मुझे नहीं चाहिए जूस, तंग मत करो मुझे चली जाना है आप जूस पिलीजे, फिर मैं चली जाओंगी, तो घंटे के बाद सूप लेकर आओंगी, सूप पिलाकर मैं फिर चली जाओंगी, साच डैडी, जूस जूस, ये काम तुम को कर रही है, और रामनादन कहा मर गया, उसे बेज दो ताके आप उसे डाट सके, और जूस बहार पैक दे अच्छा, मैं तो मैं भी डाट सकता हूँ, और जूस भी बाहर पैक सकता हूँ क्योँ नहीं? जूरूर डाटिए, जूस भी बहार पैक दीजीए जी चाहे तो दो-चाटे भी मार दीजीए लेकिन डैडी इसके लिए भी ताकत की बहुत जरूरत होती है आप जूस पी लीजिया और फिर आराम से मुझे डाटिया डैडी जूस बिल्कुल अपनी दादी की तरह एक ही बात पर रख लगाया दादी की तरह? यानि आपकी माँ? डैडी मेरे दादी कैसी थी? तुम्हारी तरह जिद्धी, बदमिजाज समझे, क्या, क्या, नहीं क्या, मैं जिद्धी क्यों हूँ डैडी आप तो बिल्कुल जिद्धी नहीं है डैडी जूस अड़े लो आसका डैडी आसका डैडी जिद्धी आप जी डैडी थैंक यू थैंक यू थैंक यू, मैं जिए अरे रुने का क्या मतलब? थैंक यू बोला इसलिए आज मुझे आपका प्यार मिला आपने मुझे गले से लगाया डैडी आप अच्छे आप बहुत है अब मुझे रोना अच्छा नहीं लगता है डोक्टर अब तक नहीं आया दो दिन सो कोई पता नहीं आये तो थे, मुझे मिले थे तुमसे को मिला था? तुम्हारा इलाज कर रहा है या मेरा? आप सो रहे है हाँ तो नीन की दवा देगा तो सोंगा ने तो क्या आने दो उसको सबक से खाता हूँ सबक? हाँ सबक, मैं उसका पैर तोड़ दूँगा वो बत्तमीज है, नाला एक है दुनिया को नफरत की नजर से देखते हैं क्यों? क्या दुनिया मुझे नफरत की नजर से नहीं देखती? आप समझते इतने दुनिया बुरी नहीं है डैडी प्यार से सब तकलीफे दूर हो जाती है इतनी सी लेड़की मुझे नस्येत देती? नहीं डैडी यहां बुला लाएं में उसको दुमाग दुरूस्त कर देता हूं कोई ज़रूरत नी डादी आप उन्हें क्यों जलील करना चाहते हैं मैं ही दुलीप से कह दूंगे कह दाना कि वो यहां कभी ना आया और मेरी बेटी से चुप चुप कर कभी ने मिले जो डादी कौने रोके दाँ अप त्यार दुप कर दूंगे तारा स्था मैं तो पीकी नगरिया जाने लगी आज बैठें बिछाएं ये क्यों हो गया दिल की हर बात आखों में आने लगी मैं तो पीकी नगरिया जाने लगी आ गए आ गए मुस्कुराने के दिन लड़कराने के दिन गुंगुनाने के दिन मैंने पाये पपाओं में बांधी नहीं और आवाज गुंगरू की आने लगी मैं तो पीकी नगरिया जाने लगी आज पेसी चली भीगी भीगी पोवन लहला ले लगा मेरा नाजुक बदन मैंने पल के अभी तक छुखाई नहीं नींद क्यूं मेरी आखों में आने लगी मैं तो पीकी नगरिया जाने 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 लगी बचर देख़ी रख़ी पर जेख़ी नाने लेख़ी लेख़ी यूर पकिए परियोख़ी नाने लिए्ट मैं एख़ी पीकी जिरियोँ पीकार ने चाहँ़ी ने भीक्राषut लेख़ाँ से भीके लेख़ी ने बाल करते Computing जब रहे हैं मालिक! जब मालुके शाहिए तैय हो चोके मुन्ला के साथ जलत मालिक! जलजा, मेरे साथ आजारीगे! करको जा! नहीं मालिक! नहीं मालिक! इसका बदला जरूर लूगा मालिक! प्लीज हो लोग अभी आती ही होंगे वो तो ठीक है मीना हम सोच रहे हैं कि लड़की वाले को लड़के वालों से किस तरह बाते करनी चाहिए हमारी समझ में नहीं आ रहा है कि उसमें काची बड़ी बात है डादी आपको तो यही कहना चाहिए कि यह आपका सवभाग्य है कि उन जैसे बड़े लोगों की साथ ही रिष्टा हो रहा है ऐसा कहना चाहिए जी वो उन्लू का पठ्था ठेकदार का बच्चा बड़ाद्मी कैसे हो गया हमसे हुजूर हुजूर करके लकड़ी खरीदता है मुझे डाटते रहते है लेकिन डाडी वो यहां रिष्टे के लि इस रिष्टे के लिए वो मान गे यही आपके लिए सben्लेशनेस बड़ा सबसे बड़ा सथ न अर्ड़े लोग हैं निया दाटते है वही किसे को अपने सब्सके सामझते हैं सब्सक्वोण डर्मी का मैं सब्सक्नि कपड़े रख दिये, जाल भी लख दिये? हाँ ठेकरदार साहब आपका हमारा स्वभाग यह किया आप हमारी बेटी से शाजी कहा देंगे उन लेटी के लिए जारी सबकुष रख दिये, जिल्दी के यार हो जारी है हाँ मालती रॉय, नहने ताल प्यारी मीना, तुमारा खत मिला पढ़कर दिल तड़प उठा और यह भी महसुस होने लगा कि कहीं तुम अपनी पिताजी के लिए अपनी जिंदगी बरबाद न कर दो अगर वो तुमारी शादी दिलिप से कर देने से इंकार करते हैं तो तुम दिलिप को लेकर मेरे पास आजाओ तुमारे पिताजी तुमारा कुछ नहीं बिगार सकते आखिर मेरा भी तो तुम पर कोई हक है सब ठीक हो जाएगा, तुमारे मालती रॉय मुझे शुक्त मैमि वो तखो।। पाजमा पहन के आ रहे हैं ओ, he is coming without dress नो ममी, no without dress, proper dress नमस्ते चौदरी साथ, नमस्ते नमस्ते शाद तुम लोग नहीं मालम हमने तुम्हें किसली बुलाया है यह आप क्या कह रहें जोई साथ यह तो हमारे लिए सोभागी की बात है टीजया है, कि आपने मीना और दिलीप की शादी का रिष्टा मुंदूर कर लिया और आज आपने हमें सगाई के लिए बुलाया है तुमने कैसे सोच लिया कि हम आपनी बेटी के शादी तुम जैसे के खेकेदार के लालते शाथ कर देंगे तो लोग जा सकते हों एंग, भाई काल डड़ी, मुझे बास आती है बेवला पिया, बेवला पिया शरब, शरब हमने अपने पिया तुमारे बाप पिया जानते हमारे बेटी को भड़का कर तुम लोग अमसे बदला लेना चाहते है हम ये भी जानते है इस साज़िश में बेवफा औरत कभी होते है वाटर यू टॉकिन, माय हाट इस बेवफा ममी, ये आपको नहीं कहने है किसी दूसरी बेवफा हो कहने है, क्यों चौदरी साब चौदरी साब, आप मेरी बात सुनिये हम कुछने सुना चाहते है चौदरी साब, चौदरी साब, देखे, हम लोग आपसे लड़की खरीदते है और पैसे भी रोक ले जते हैं, कोई आपसे भीट तो नहीं मालते है और ये जो कुछ भी हम परदाश कर रहे है, ये तो हम हमारी मीना बापी कर बदाश कर रहे है और नहीं इस वकट चाबुक से चमरी उधर देते है चौदरी साब, ये आप नहीं, बलके शराब बोल रही है चुप रहा, तुम हमारे मजदूरों को भड़काते हो, उनसे स्ट्राइक करवाते हो तुम हमसे दुश्मन ही करते हो, और ये चाहते हो काम अपनी बेटी के शादी एक दुश्मन कजाद कर दे चौदरी साब, ये भी बच्चा है, मैं इसे अच्छी तरह समझा दूगा शादी एक तुवेतर रिष्टा होता है पिता जी चौदरी साब, अगर आपने सिर्फ मेरा अपमान किया होता, तो मैं सह लेता लेकिन जहां मेरे माबाप का अपमान हो, वो रिष्टा मुझे मुझे मन्जूर नहीं चली पिता जी आई आई मीना, बेटी मीना मैं तेयार हुँ चाचा, अपी आई बेटी गजब हो गया, जल्दी बहाँ जाओ उन्हें रोको मालिक ने उन लोगों कुछ जलील करके निकाल दिया, रिष्टा कोल दिया हाँ चाचा, यह क्यों हो गया बेटी, चल्दी जाओ, दिले बाबु को समझाओ माप भी मांगो, वरना तुमारी जिन देंगी बर्बाद हो जाएगा नहीं चाचा, अब कोई फाइदा नहीं दिली पर मेरी सूरत तक नहीं देखेगा चाचा, मैं बर्बाद होगी यह कैसे हुआ चाचा जैसे आज तक होता है यह जालिम शराफ मालिक का पीछा कभी नहीं चोड़ेगी रो मत बेटी, मेरी बात मान दो और यह घर चोड़कर चली जाओ नहीं चाचा, नहीं बेटी, याद है तुमें उस दिन तुम इस घर से जाना चाहती थी, मैं ने तुम्हें रोका आज मैं तुमसे प्रार्तना करता हूँ, हाँ जोड़ता हूँ कि तुम यह घर चोड़के चली जाओ इसी में तुमारी भलाई है वरना जिन्दगी बर तुम्हें पश्ताना पड़ेगा नहीं चाचा, नहीं मैं अपने सुख के लिए अपने डैरी को नहीं छोड़ सकती मैं बरबाद हो जाओंगी लेकिन अपने करतवे का बालन करूंगी यह मेरी माँ की आख्या है करता है तरली तरली न तुम बेवफा हो, न हम बेवफा है न तुम बेवफा हो, न हम बेवफा है मगर क्या करे अपनी राहे जुना है न तुम बेवफा हो, न हम बेवफा है जहां थंडी थंडी हवा चल गई है जहां थंडी थंडी हवा चल गई है किसी की मुहाबद वहा चल गई है जमी आसमा हम से दोनों खफा है न तुम बेवफा हो, न हम बेवफा है अभी कल तलक तो न हो बजवा थी मिलन ही मिलन था जुदाई कहां थी मगर आज दोनों ही बे आसरा है न तुम बेवफा न हम बेवफा है जमाना कहे मेरी राहों में आजाँ मुहबत कहे मेरी राहों में आजाँ मुहबत कहे मेरी बाहों में आजाँ वो समझे न मच बूरिया अपनी क्या है न तुम बेवफा हो न हम बेवफा है मेना दरावा दकोलो यह रोना दोना किसलिए है, हमने जो कुछ किया खूब सोच समझ के किया, लेकिन फिर भी अगर तुम उससे शादी करना चाहती हो, तो कर सकती हो, लेकिन हमसे और हमारे घर से तुम्हारा कोई वाकता नहीं रहेगा, क्या सिर कह देने से पिता पुत्री का नादा तूट जाता है डैडी, और फिर किसी को घर बुलाकर उसका अपमान करना कहा की शराफत है, शराफत हो यह जलालत, यह शादिया हम कभी नहीं होने गएंगे, हर्किसमें, डैडी, आप यह सब इसलिए कह रहे हैं, क्योंकि आपने हमने शराफ दिये, मगर हम नशे में बहके हुए नहीं हैं, बलके इस खत को पढ़कर फूश में आगए है, मेटरंजी का खत, हाँ, तुम्हारी मेटरंजी का खत, यह औरत होती कौन है, तुम्हारी शादी कराने वाई है, सलील, धोकेबाद, पेस्टी को बाफ में खलाब बदला लेना चाहती है, बदला, वो भला मुझसे बदला क्यों लेंगी, मैं तो उन्हें बरसों से जानती हूँ, और आपने पहली बार मिलने पर उन्हें जलील और धोकेबास कहा, वो एक देवी है, वो देवी नहीं खुनी है, उसके दामन पर एक निर्दोश इन्सान के खुन का दाग, या क्या कहरें, मेटरंज खुनी, हाँ खुनी, उसने के इन्सान के जजबात का खुन किया, उसके महबत का, उसके अर्मानों का, उसके जमीर का खुन किया, कौन है वो, आप उन्हें जानते हैं, जानते हैं, पखु भी जानते हैं, उस औरत ने उसके साथ मह जिन्देगी भर साथ रहने की कसमे खाईं, लेकिन जब शादी की तारीख पक्य हुई, तो वो कुल्ट आप बीमारी का बहाना करके हस्पताल चली गई, क्योंकि एक डॉक्टर से वो महबद करती थी, मर्द सब कुछ परदार्स कर सकता, लेकिन आउरत की बेवफाई हर्गिस उस शक्स की महबद नफरत में बदल जाए, और शादी तूट जाए, उसने तुन से जूट का, अगर यह सच है तो वो बच कैसे गई, और अगर वो अच्छी हो गई, तो उस शक्स के पास जाकर सच बात कर नहीं मताई, वो गई थी डैडी, लेकिन बहुत देर से पहुंच डैडी, अभी तक उन्होंने शादी भी लेगी, तो क्या हमने, हाँ डैडी, आपने एक पुरुष की छूटी कहानी सुनी, मैंने आपको एक स्ट्री की सची कहानी सुनाई, और जो खुद मौच ऐसे जिन्दगी बिता रही है, वो भला मुझ से क्यों बदला लेंगी, और और वो तुमसे बहुत प्यार करती है, सुच डैडी, चले गया, आप सुच से हमेशा भागते रहे हैं, डैडी, अज तब तुमने हमें भुला वे में रखा, तुमने हमें धोके दिया, तुमने हमें धोके दिया, पेंडादी, आप क्या कर रहे हैं? दादी, याप क्या कर रहे हैं? वहीं, वीजो बरसों पहले मुझे वर्ला चाहिए था! वीजो बरसों पहले, अचानक एक दिन जो आग दिल में जल उखी थी उसको बुजाने के लिए हमने शराब का सहरा लिया दे। लेकिन इसने उस आग को पुझाय नहीं, बल्कि और भी फड़का दिया, यहां तक कि हम भूल गए हैं, हम कौन हैं, हम क्या कर रहे हैं, जो कर रहे हैं, हम सब कुछ भूल गए, मगर जो भूलना चाहते थे उससे न भूल सके, तो किसी ने हमारे साथ बेवफाई क्यों की, क्यों हमारे दिल पर साथ हों क्या, तैडी, तो क्या, आख भी वो, आबेटी, हम ही हैं, वो बदकिसमत इनसान, हम गलत करने के लिए हमने, हमने इसे गले लगाया, और हमें शैतान बनाने के लिए यह हमारे गले लग गई, एसी हालत में, हमें क्या हख था कि एक मासुम लड़की से शादी करके, उसकी भी जिन्दगी बरबाद कर दे, उसे तडपा सडपा कर, मौच के मुँ में धक्यल दे, डैटी, हमें कोई हख नहीं था, कि हमारे होते हुए, हम अपनी नदी सी बच्ची को एक यतीम और लावारिस की जिन्देगी बिताने पर मजबूर करते हैं, बैटी, आज हमने मैसूष किया, कि अब तक हम जो कुछ करते रहें, सब गलत था, बैटी, और सब से बड़ा दु तो महारी मा की आत्मा, कभी माप ने करेगी, लेकिन अगर तर्सको, तो तुम हमें माप कर दे ना डैदी, मुझे क्या अधिकारे आपको माप कर देने का, मैने तो आपसे सिर्फ प्यार किया है, और करती रहूँगी, ये मेरी मा की आँग्या है सच डैडी, उन्होंने पत्र में मुझे लिखा है कि बेटी, तुम अपने पिता को सिर्फ बेटी का प्यार ही नहीं, मां की ममता भी देना, इसलिए मैंने यहां रहने की जद की बेटी, तुम हमें जूटी तसलिह दे रही है नहीं डैडी, यह है वो पत्र, इसे मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ उन्होंने लिखा है, बेटी, तुम्हारे पिताजी बुरे आदमी नहीं है, उन्हें कभी गलत न समझना उनकी नफरत का जवाब, नफरत से नहीं, प्यार से देना, तुम्हारे प्यार से वो फिर इनसान बन सकते हैं अगर तुम यह कर सको, तुम्हें ही दडबती हुई आत्मा को शान्ती मिलेगी मेती, अब हमारी जिन्दगी सिर्फ तुम्हारे लिए है, तुम्हारे सुख के लिए हम, हम सब कुछ करने को तयार है, अपनी जान तक की बाजी लगा देता है चैदी, माँ है आज मैने अपने कर्तवे का बालन किया समय कहती है लाला ओ माँ, हानी, हानी मैर मैं चोधरी कम चोधरी साहर, आप गगगदी दोन गो नियर, पिस्तोल लेकर आया होगा, यह मैं चूतेडी हूँ आला छेकदार हूँ, हम तों से कुछ कहना चाहते हैं चाहरी साब, हम जैसे छोटे आदमी हैं, आप जैसे बड़े आदमी के घार अपने बेटे के रिष्टे की बात करने गएते हैं हम से भूल हूई, हम क्षमा चाहते हैं, हम बहुत लग्जित हैं हम प्रामिस करते हैं, माई सन यूर डॉटर से कभी नहीं मिलेगा यह बात नहीं, गलती हमारी है हमने आप लोगों को रिष्टे के लिए घर बुलाया और आप मान करके बाहर निकाल दिया दरसल, दरसल किसी गलत फाहमी के वज़े से हम होश में नहीं थे इसलिए हम यह खुद आए हैं और आप दोनों से हाथ जोड़कर अपनी बेटी की खुशी की भीग मांगते हैं इस चोधरी शाहाँ वो जेख अगर आप इस ख्याल से यहां आए हैं के हम अपना इंसल भूलकर आपकी बेटी मीना को हम अपनी बहु बना लेंगे तो यह आपका ख्याल गलत है नाव फ्रम मीना इस डेड़ ऐसा न कही है बहन जी बहन जी? तब बहन जी कहा मर गई थी? जब उसके दो बेटेर हजबन को गेट आउट किया था? आप थेक ही कहरें लाला अब तक हमारी आखोंपर घलत फैमे का परदा बढ़ा हुआ था लेकिन आज वो परदा हट गया आज हमने मैसूस किया कि अगर इंसान हेंकार को छोड़कर ख्षमा मांग ले ख्षमा कर दे तो दुनिया के सारे जगड़े खत्म हो जाए इसलिए लाला आज आज हम तुम से ख्षमा मांगने आए चादरी साहब इसमें मात भी मांगने यह डून तॉक अगेन इन अगेन यह तो भगवान की दया है हमको बचा लिया नहीं तो मैड फैदर की पागल बेटी बहुरानी बनकी हमारे घर में आती और घर को बर्बात कर देती ऐसा न कहिए मीना के लिए ऐसा न कहिए लाला आज तक हमने अपना सर भगवान के सामने भी नहीं जुखाया लेकिन आज अपनी बेटी के खुश्चिती लिए अपना सर तुम्हारे पैरों पर रख देचा जुखाया चौदरी साहब यह आप क्या कर रहे हैं हम इनसान हैं को पत्थर नहीं आपकी बेटी इस घर की बहु बनेगी लाला चौदरी साहब आपकी बेटी इस घर की बहु बनेगी नॉनसेंस अपना इंसल्ट भी भोल गया तुम चुप रहो जी चौदरी साहब जो गलती आपने की वो मैं नहीं करूंगा हम अपने मान और अपमान के लिए बच्चों की जिंदगी क्यों बरबाद करें आप जाइए और शादी की तयारियां कीचिए सुनिये कुछ लेंदेन की बात्ची तभी कर ले तो लाला तुम तो जानते हो सब कुछ मीना काई है हाँ हाँ चौदरी साहब मेरे पास बखमान का देया हुआ बहुत कुछ है मुझे पैसा बंगला नहीं चाहिए मुझे सिर्फ एक चीज चाहिए वह आपका हंटर इसके लिए जाइए आप तयारियां कीचिए यू इडियट नॉंसेंस यू डपर मेरे लिए हंटर मंगाते हो पागल हो गय हो क्या पागल था मगर अब नहीं मैंने सबसे बड़ी गलती ये कि जो तुझे इंगलेंड ले गया जहां से जमना से जेनी बनकर तू आ गई देखो जमना मेरी अब भी ये प्रार्थना है कि इसले बादे को उतार कर फेंग तो आपने आपको फिर सी हिंदुस्तानी सांचे में ढालो ये घर स्वर्ग बन जाएगा No! I don't like this native culture Madam Do you know this thing that our culture is much more deep-rooted than you are this lesson culture Oh honey You speak my language ये तुम्हारे बात की भाशा है आपके बाद इस घर में स्वाय आपनी बाचा के और कोई दूसरी बाचा नी बोली जाएगी चम्झेग No! I can't You can't? Then wait Oh! You brute! You beating me? No! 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 Yes! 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 No! In India! In India! In India! India! Hindi! Hindi! Now, बेत्वार जाओ और बाल वार ठीक करो और साडी पाherन कर Hindustani आत्वारत बन कराओ और आपने पती के चरन्चूओ शम्जेग। जाएँ जाएँ इदर ओ इदर ओ The first time चूओ साइट पैल से बैठा नहीं जाता हुआ शुआ आप जाओ जा गरेजियां बोलती है मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरी जानकालिया से बचेगी और इतना ही नहीं इतना ही नहीं क्या यही कि तुम इतने चालाक निकलोगे सब को धोका दे कर मुझे उड़ा ले जाओगे और मेरे हाजी बन बनोगे क्या वहला तुने हाजी बन यार हाजी सुना था लेकिन हाजी बन नहीं सुना था बाम्बे बन होता है कलकत्ता बन होता है केरला बन होता है आजकल बन की जगह घेराओ शुरू हो गया लेकिन तो अभी तक बन पर है तू कौन सा बन बोल रही है वही जो अंग्रेजी में मरत क तेरा सत्याना था हिंदी में जो मरत कुछकी कहता है उससे अंग्रेजी में हास बंड कहते है बोल हाजी बंड हास बंड हाजी बंड अच्छा तुबनी बोल मैं बंड समझूगा लेकिन एक बात तो ऑट पढ़ती हुआ है तुम्हारे घर में सभी ठोकते हैं ना मेरे घर में तो बहुत ठोक अटागी चलती है अंग्रेजी की, लेकिन तू क्यों ठोकने लगी, एक बात बलू, बको, सुन, तू जैसी है न, वैसी राना, मुझे वही जंगली कबूतली चाहिए, अंग्रेजी गुडिया नहीं चाहिए, ए, सुन, सुनिये, हजपन को सुनिय जब हमारी शादी होगी, तो तू मुझे अंग्रेजी पढ़ाना, मैं सारी रात पढ़ूँगी, जावाश, तू सारी रात अंग्रेजी पढ़ना और मैं सारी रात चपाटी बनाऊंगा, क्यों, तुम देखकर खुश होना, तुम्हारी दीवी पड़ी लेकी बन रही है, यह देखकर तुम मिदसे जादे प्यार करोगी, क्या खाट प्यार करूँगा? बचा, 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 अरे, यह तो मीना भावी को लेजा रहा, बचा, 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 अभी तक वार भीमार भी नि पूला, मैं अपका पद्रा जरू उटूँगा, बचा, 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 बच कर तुम जा के भीया को बना मैं इसका पिछा करता हूँ तुम जाओ हिन क्या रहे हो जाओ जल्दी चुट मुझे मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है तुमने नहीं है तुम्हारे पाम ने जो मुझ पर सुनम किया है उसी का पदला में आई तुम से लूना मालिक हो रहा कालिया उसी ने मीना जी को जोपड़ी में बंद कर रखा है तुम सब क्या कर रहते हैं साथ में बंदुक किस ले थी हम चार आदमें सौजनों को मुगाबला कैसे कर सकते थे मालिक कालिया तुम सब की लाशे नजर आएंगी मेरी बेटी को छोड़ दो वरना परना क्या करोगे मालिक गोली चलाओगे यही ना तयार गोली चलाओगे देखा मालिक बदेगी यह सबने मुझाल जादी क्यानी छूटता ही वह जोपनी जला दी जाएगी और साथ में तुमारी बेटी भी दादी क्या चाहते हो तुम बदला अगर बेटी की सिंदगी चाहते हो तो फैल दो बंदू नहीं दादी नहीं बंदू मत बेखिये अपनी जान बचा लीजे दादी नहीं आपने चाहँगी दार सभी कह दो बंदू उप्साइच दे कह दो बंदू नहीं दादी नहीं आगे बोला मालिक आगे मत पढ़िये डादी आपकी जान खत्रे में है नहीं दादी मैं के तुम आगे बढ़ो आए तोनों तरफ से हार तुम्हारी है परसों से जो तुमने जुनम किया हैं हम गरीबों पर आए उसी का बच्वा मैं तुम चलूँगा आगे बढ़ो पहले हमारी बेटी को छोड़ दो नहीं मालिक तुम्हारी बेटी के सामने तुमसे बढ़ लेना चाहता हूं नहीं दैडी आपकी इज़त मुझे मेरी जान से भी प्यारी है आप इसके दोस में मत आईए अमने पहले बेटी की सिंदगी आपनी इसदे चाहते हैं यह बेटी की सिंदगी कर खाए तो आख आखान? आखे लग行 औवी लखी दिव अ आईवण आईबगा आईवण आईवण उन्दो उब गन्यानवडावावाई आई आईवण आईवदट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो गर्टेश्एं, मौलइक आउज भाहत जाये आउज आए जाली जाएगी मिदे अमा जिल चाव पुखली मेरी वेकी अंदर जल भी है वो उसे किसी सुरत न जो जाऊँगा वरना उसके साथ जाऊँगा ड़ी मौलइक, नहीं ते मुपप बने पने पने कमा चावे, बने के बने के में जिले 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 बने में पने जिले लो जिले कली मुसकाई लो जिले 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 लोए कली मुसकाई दुनिया से जुदा खिलने की एगा दामनों में बहारे लाई लोए कली मुसकाई मुसकाई कर दो, खिलने की कपकोच के लुदा ऑन समय कि भेस बताए चॉदा कि एताए खिलने की एता-क